जाहिन दोस्तों आप देख रहे हैं Master Video Official और आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं biology NCRT सार संगडा मेहिस कुमार वर्णवाल के बुक से इसमें पूरा biology कंप्लीट किया गया है साथ ही अगर आपको टॉपिक वाइज स्टेडी करने तो इसके लिए यूट्यूब पे स से बात करने के लिए Instagram, Telegram सब का link description box में दिया गया है जैरूर जूर जाहिएगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं अध्यन के अंदर और इस वीडियो के माध्यम से हम सुरू किये हैं biology बुक है मेहिस कुमार वर्नवाल का NCRT सार संग्रा काफी important बुक है इसमें हम biology को पूरा करेंगे और प्रतेक जो वीडियो होगा उसमें एक से दो exercise complete होगा क्योंकि छोटा छोटा exercise दिया गया है तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा कम ही दिया गया है short note के tap में है तो यह आपको definitely एक्जाम में help करेगा अभी जो हमार exercise है पहला वो है जी बिग्यान की उपसाखाएं यानि branches of biology अगर आप लोगों का response ठीक ठाक रहा तो इस वुक हम के जी से complete कर देंगा पहला दिया गया है वीटी कल्चर के द्वाड़ा क्या उत्पादित होता है यानि वीटी कल्चर जब भी आए अंगूर होगा अंगूर वीटी कल्चर अंगूर जेरेंटोलोजी के अंतरगत ब्रिधावस्था एवं आयू विर्धी के परभाव के विसाय का आध्यन किया जाते हैं रिपीट करते हैं जेरेंटोलोजी में ब्रिधावस्था जेरेंटोलोजी ब्रिधावस्था और विटी कल्चर किसे समंदी था अंगूर से था वर्मी कल्चर, वर्मी कल्चर होता है warm से केचुвар से, हर्थ वर्म, वर्मी कल्चर, पेडोलोजी होता है मिट्टी से, पेडोलोजी, पेडोलोजी मिट्टी, फूलों का अधियन कहलाता है Anthology emphasis anthropology को entomology से लब फ्षू्ज्ज नहीं कर ले न यह E से स्टार्ट होता है entomology ठोड़ा एंग्लिय सिंदी कर लीजिए गा entomology insect से होता है यानि किट से फिर ज़ी रिपीट करते है एक बार anthology घण होगा तो वो होगा फ़ल से, सौरी फूल से और entomology होगा तब वो क्या होगा कीट से इनसेक्ट से जनसंख्या एब मानब जाती का आंक्रा का अधियन होगा उसको कहा जाता है जन्ना की की यानि डेमो गडाफी डेमो तो भीर होता है डेमो क्लास चलता है डेमो क्लास वह भीर होता है उसमें इसलिए डेमो गडाफी जनसंख्या मानव जाती के आंक्रे से संबन देते हैं जिवास्म बिज्ञान पेलियो बोटनी के अंतरगत पादप जिवास्म यानि फोस्यल प्लांट का अध्यन किया जाता है फिर से रिपीट करते हैं जिवास्म बिज्ञान के अंतरगत हम पादप जिवास्म का अध्यन करते हैं जिवास्म बनस्पती के अंतरगत हम पादप तो के बैग्यानिक विवरन की तुल्नात्मक अध्यान को कहा जाता है एथनोलोजी, यह संस्कृति और बैग्यानिक विवरन की जो तुल्ना होगी वो होता है एथनोलोजी के अंतरगत, एथिक्स पढ़ते हैं न संस्कृति के बारे में, सबजी का अध्यान होता है ओलेरी कल्चर अस्थियों का आधियन जो होगा ऑस्टियोलोजी होगा अस्थि यानि बोन का हड़ि का आधियन साप के विशेय में अगर जानकारी लेगा तो उसको सरपोटोलोजी कहा जाता है सरपेटोलोजी हाइड्रोपोनिक्स होगा मृदा भीहीन पादप संबर्धन यानि बिना मिट्टी का अगर आप पेर लगाऊगे उसके लिए चाहिए आपको पानी और हाइड्रो मतलब क्या होता है पानी मतलब अगर पानी में अगर आप पेर लगा रहे हो उसको कहा जाता है हाइड्रोपोनिक्स उसी को लिखा जाता है बिना मिट्टी का अगर पादप संबर्धन करेंगे तो वो होता है हाइड्रोपोनिक्स के अंतरगत जन्तु बिग्यान के अंतरगत किन जन्तुओं का आध्यन किया जाता है इसमें जिवित और बिर्त दौनों परकार के जन्तूओं का आध्यन करते हैं अब आगे जीव बिग्यान के साखाएं और उसका जनक दिया गया है जिसमें जन्तू बिग्यान इसके आरस्तू इसको तेजी से याद कर लिजेगा बहुत असान होता है और इंपोटेंट तो है ही जन्तू बिग्यान का आरस्तू जबकि पूड़ा अगर आपसे जीव बिग्यान का पूछ दे तब ही क्या होता है आरस्तू ही होता है बनस्पती बिज्ञान अगरो तो थियो फ्रेस्टस बनस्पती बिज्ञान यानि बोटनी का थियो फ्रेस्टस माइक्रो बायोलोजी शुक्षम जीव का बिज्ञान तो लुई पास्चर बैक्टिरियोलोजी जिवानु बिज्ञान का रोबर्ट कोच बहुत पर पुछा गए इसा प्रस्ण है जिवानु बिज्ञान यानी बेक्टरियोलोजी का रोवर्ट कोज और इसका क्या था मैक्रोबायोलोजी का लुईपास्जर प्रती रक्षा बिज्ञान यानी इम्म्यूनोलोजी इसके हैं एडवर्ड जेनर Edward Jenner Immunology के वर्गी की अथवा वर्गी करण का Taxonomy उसके लीनियस, Carolus Lineus, रुधीर यानि पड़ी संचरंतंत्र Circulatory System, William Harve, William Harve, कोशी का विज्ञान यानि सैटोलोजी, Robert Hooke, Robert Hooke, उत्पड़ी वर्तन यानि Mutation, इसके है Hugo Debris, Debris याद रखो, उत्पड़ी वर्तन के कौन है Debris, कवक विज्ञान यानि माइकोलोजी, Anton Deberi, Anton Deberi, कवक का अध्यन होता है माइकोलोजी, ये भी आपके लिए important है, कवक का अध्यन माइकोलोजी, इसके लिए है जनक Anton Deberi, पादप सरीर किडिया विज्ञान, इसके है Stephen Hills, Stephen Hills, आधुनिक बनस्पती विज्ञान, यानि Modern Botany के है Linius, जिन्हें वर्गी की का पिता कहा जाता है, उन्हें ही Modern Botany का भी जनक कहा जाता है, ठीक ना, ये है Codellus Linius, रुधीर वर्ग, जो Blood Group होता है, उसका तो Lendestiner है, Karl Lendestiner, अन्ता स्रवी विज्ञान, यानि Indokrinology, इसके है Thomas L.Y. Edison, अन्ता स्रवी विज्ञान के कौन है L.Y. Edison, अनुवांसी की Genetics, Gregor Mendel, सबको याद है ये तो, जनेटिक्स के कौन है Gregor Mendel, आधुनिक अनुवांसी की, इसके हो जाएंगे T.H. Morgan, काफी important है, अगर सिर्फ अनुवांसी की का जनक पूछे, तो हो जाएगा Gregor John Mendel, और आधुनिक अनुवांसी की का हो, हो जाएगा T.H. Morgan, भारतिये पूरा बनस्पति विज्ञान, इसके हो जाएंगे बिर्बल साहनी, ये पूरा बनस्पति विज्ञान है, अनुवांसिक अभी यांत्री की, पॉल बर्ग, सेवाल विज्ञान, यानि फाइकोलोजी, फाइकोलोजी होता है, सेवाल विज्ञान का अधियन, इसके हैं William Henry Harvey, William Henry Harvey, भारतिय सेवाल विज्ञान, M.O.P. अयंगर, M.O.P. अयंगर, इंडियन साइकोलोजी के, सौरी, ये फाइकोलोजी है, भारतिय परिस्थितिक, यानि इंडियन इकोलोजी, राम देव मिश्रा, राम देव मिश्रा, औसधी बिज्ञान, काफी इंपोटेंट है, औसधी बिज्ञान के कौन है, हिपोक्रेटस, जो भी मेडिकल का छात्र होता है, उसे हिपोक्रेटस का ही सपत दिलाया जाता है, सुक्ष्म दर्शिकी, यानि मैक्रोइस्कोपी, इसके हैं लिवेन हुक, लिवेन हुक, जिनोंने सेल का खुज गया था, लिवेन हुक, जीन सिकित्सा, जीन थ्रेपिक के हैं एडर्सन, अब नीचे में हर पेज में एक फ्रेक्ट दिया गया है, जन्तू बिज्ञान और जी बिज्ञान का अगर पूछे, ये एक ही साखा होता है, जाखाएं हैं विज्ञान की, उसको देख लेते हैं, हलांकि उपर में भी कुछ साखाएं पढ़े थे, घासों का अध्यन और पालन होगा, वो होता है घास विज्ञान, यानि एग्रो एस्टोलोजी, एग्रो, देखो इंग्लिस टर्म इसमें पूछा जाएगा आपके एक्जाम में, घास विज्ञान पूछेगा तो कोई भी टिक कर देगा, आपको याद करना है एग्रो एस्टोलोजी, ये होता है घास का अध्यन और पालन, एल्गो लोजी होता है सेवालों का अध्यन, साथी फाइको लोजी भी क्या था सेवालों का ही अध्यन था, और यहाँ पर एल्गो लोजी भी क्या होता है, अल्गी, सेवाल का एंग्लिस ही होता है अल्गी, तो आप टिक कर सकते हो, एनोटोमी एनाटोमी होता है आंत्रिक सनरचना का आध्यान एन्थोलोजी पुस्पो का आध्यान यह उपर पढ़े हुए थे एन्थोलोजी पुस्पो का आध्यान जाब हमने कहा था कि एटेमोलोजी से एन्थोलोजी को कन्फ्यूज नहीं कर जाना वो क्या होता है ब्राइओफाइट केसीडे वनेे रोग जन्य गाट पादप केंसर का केसीडे वनेन। यह वने वनेन तरतर छाइण की पता करते हैं यह रिएवर्शिक वालाई से यह रिए यह वनेन भी लीट है। डेंड्रोलोजी में हम ब्रिक्ष एवं जहाडियों का अध्यान करते हैं। इकोलोजी में पौधे का वातावरन से संबंदित अध्यान करते हैं। इकोनोमिक बोटनी आर्थिक महत्यों के पौधे का अध्यान करते हैं। पादब काउप योग आधिवासी कैसे करता है यह हम पढ़ते हैं एथनो बोटनी के अंतरगत फोरेस्ट्री में हम वनो का अधियन करेंगे एक्सो वायोलोजी यह अन्यगरा यानि जो हमारा वायु मंडल है उससे उपर का जो भी हम अधियन करेंगे अन्यगरा पर संभावित जीवों का अधियन अगर होगा उसको हम लाते हैं एक्सो वायोलोजी के अंतरगत जैनेटिकल इंजिनियरिंग यह होता है क्रित्रिम जीन्स यानि artificial weigh के निरमान और अस्थानतरण के अधियन से सम्भनतित है जैनेटिकल इंजिनियरिंग लाइकोनोलोजी ये लाइकेन्स का अधियन करवाता है वहीं मैक्रोबायोलोजी पढ़े थे सुक्षमजीव का अधियन ये सब एक बार में नहीं याद होगा एक दो बार अगर आप देखोगे न तो याद हो जाएगा माइकोलोजी माइकोलोजी कवक का बैग्यानिक अधियन है माइकोलोजी माइकोप्लाज्मोलोजी माइकोप्लाज्मोलोजी ये माइकोप्लाज्मा का बैग्यानिक अधियन है माइकोप्लाज्मा का बैग्यानिक अधियन निमेटोलोजी ये निमोडोटस का पादपों के साथ सम्मंद का अधियन है पेलियोबोटनी पेलियोबोटनी होता है पादप जिबास्मों का अधियन पेलियोबोटनी क्या होता है पादप जिबास्मों का अधियन पैलिनोलोजी ये पड़ाग कन जो पोलिनेशन होता है उसका अध्यन होता है पैलिनोलोजी के अंतरगत पैथोलोजी पादप रोगों के उपचार वा अध्यन है पादप रोग का उपचार और अध्यन के लिए पैथोलोजी पैथो, पेरासीटोलोजी, पोसक तथा पड़जीवियों के संबंधों का अध्यन, पेरासीटोलोजी, फार्मेकोलोजी, फार्मेको, औसधिये पादपों का अध्यन, औसधिये पादपों का अध्यन, जिसे हम दवाय तियार करते हैं, फार्मेकोलोजी के अंतरगत उसका पॉधे का बित्रन कौन से जगह पे कैसा पॉधा होगेगा वह हम करते हैं फाइटो जियोग्राफी के अंतरगत एस्पेस बायोजी यह अंतरिक चौरवायु मंडल में इस्थित पादपो का अधन एस्पेस बायोजी एस्परमोलोजी बीजों का आध्याँ आगे है हीलियो थेरेपी हीलियो थेरेपी सुर्ज के परभाव से चिकित्सा करने की प्रकिडिया को कहते हैं हीलियो थेरेपी हाइड्रोपोनिक्स उपर पढ़े हुए थे कि जल समवर्धन का आधियन बिना मिट्टी का अगर हम पेर पौधे हो गाएंगे उसके बारे में अगर इस्टडी करेंगे वो होता है हाइड्रोपोनिक्स अब आगे यहाँ पे जन्तु बिज्ञान की पर्मुक साखाए हैं अब उपर पढ़े थे हम जो पादब बिज्ञान का था अब है जन्तु बिज्ञान की कुछ साखाए हैं काफी इंपोर्टेंट हैं पहला दियागे एनाटोमी इसमें बिछेदन के द्वारा सरीर एवं बिधिक अंगों की रचना का प्रदर्शन करना है एंथ्रोपोलोजी मानब जाती के संस्कृतिक बिकास का अध्यान एंथ्रोपोलोजी एकोलोजी जैविक एवं और जैविक वातावरन से जीवों के विभिद समंधों का अध्यान एंडोक्रोणोलोजी यह अंथा स्रवी तंत्रों का अध्यान एंब्रियोलोजी भुर्निय समवर्धन का अध्यान इंजाइमोलोजी उत्प्रेडकों का अध्यान एंटोमोलोजी कीट पतं का अध्यान अगे है जैनेटिक्स जीवों के अनुबांसिक लक्षन और इसकी वनसंगति का पता लगाना यह है जैनेटिक्स हीमेटोलोजी यह रुधीर और रुधीर के समंधी रोग का अध्यान करने के लिए हीमेटोलोजी हारपेटोलोजी उभाईचर एबम सरीश्रिप का अध्यान होता है हारपेटोलोजी के अंतरगत मेमोलोलोजी अस्थंधारियों का आधियन मेमेल मतलब होता है अस्थंधारी तो मेमोलोलोजी अस्थंधारी का आधियन माइक्रोबायोलोजी यह अतिस्षुक्ष्म जीवों का आधियन माइक्रोबायोलोजी नियूरोलोजी तंत्रिका तंत्र का आधियन neurology, odontology, odontology होते दंत बिज्ञान, समंधी आधियन, odontology, odontology, ये पक्षियों का आधियन होगा, odontology, pathology, ये रोकी प्रकिर्ती, लक्षनों के कारण का आधियन, pathology, जो आपका lab, जो blood test होता है वो सब, तो वह होता है pathology करता है radiology जीबों पर बिकीरन परभाब का आध्यन radiology taxonomy taxonomy ये जीब जातियों के नाम करण एवं वरगी करण का आध्यन है taxonomy और सबसे last वाला fact है इसमें आयू विर्धी के साथ जीबों में होने वाली परिवर्थनों के आध्यन को जरा बिघ्ञाण केहते है यनि geran इसमें क्या करते हैं आयू विर्धी के साथ जीब में होने वाला परिवर्थन वो होता है जरा बिग्ञाण यानि जरि़ंटो लोजिक की अंतरगत आगे जो exercise है वो है जीबन की उत्पतों से मन्दित परमुक शिद्यानत और जैपिकास देखो यह इसका पहला वीडियो था इसको यहीं करते हैं अगर चाहते हो कि थोड़ा लंबा लंबा वीडियो बनाए तो जो लास्ट तक देखे हो वही प्लीज कोमेंट करना ठीक ना क्योंकि आप लोग 2-3 मिनट देखते हो और कह तक के लिए जहिद जहिद दोस्तों आप देखने हैं आध्यन के अंद्र और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम मेहेश कुमार वर्नवाल का जो सार संगड़ा है उसका बायलोजी पढ़ रहे है तो ध्यान से देखेगा काफी इंपोटेंट बूख है किसी भी एक्जाम के लिए आज जो हमारा एक्सेसाइज है जीवन की उत्पत्ती से समंधित पर्मुक सिध्यान्त एबं जैबिगास पहला प्रस्ने यहां पे जीबिगास को सरपर्थम किसने परिवासित किया था लेमार्क ने लेमार्क जिन बोप्टिस्ट डी लेमार्क अब लेमार्क याद र माना है करो मैगनोन को आधुनिक मनुष्य का अंतिम पूर्वर्स माना है बर्तमान प्रमान के अनुसार पिरिथभी पर जीव का उदगम लगभग कितने वर्स पूर्भ हुआ था दो अरब वर्स पूर्भ दो अरब विकास वाद का सिध्यांत डार्विन ने दिया था करे थोरी ऑफ यह लेशन काफ़ी इंपूर्वटेंट है विकास वाद का सिध्यांत किसности डिया चार्ल्स डार्विन ने Princi 200 का परमुह कारक्ण क्या है प्राकृतिक वरन नेचुराल सिलेक्शन है विकास की उद्परिवर्तन सिध्यांत का प्रतिपादक माना जाता है Archeopteryx, जूरेसिक युग का सबसे प्राचीन पक्षी है, जो सरी सिर्प वह पक्षी वर कе मध्य की कड़ी है। उस पक्षी का नाम क्या है आर्कियोप्टेडिक्स ये किस युक्का है जुरेशिक युक्का है साथी वो सरी सिर्फ और पक्षी दोनों के मध्धिका करी है मतलब ये दोनों के बीच में आता है मैमेथ किस जीव का पुर्बज है हाथी का हाथी के पुर्बज का नाम है मैमेथ पिरित्वी पर सबसे पहले किस जीव की उत्पत्ती माने जाती है नील हरित सेवाल का सीत रितू में पस्वों के प्रसुपती काल को क्या कहते हैं हाइवर नेशन फिस जीव में सनायू तंत्र या नर्वस सिस्टम तो होता है परंतु मस्तिस्क नहीं होता ये है तारा मीन, स्टार फिस का हिंदी होता है तारा मीन, स्टार फिस में क्या होता है, नरफर सिस्टम तो होता है पर उसमें मस्तिस्क नहीं होता जिवानू में किस परकार के रैवोसोम पाये जाते हैं, 70S, 70S रैवोसोम पाये जाता है डाइनासोर सरेश्रिप वर्ग में आते हैं इसका उदाय मोनोजाइक युग में हुआ था ये मोनोजाइक युग जात रखिएगा इसी में डाइनासोर था नील हरित सेवाल जिवानू तथा कवक में लवक नहीं पाया जाता बलकि लोमिली के अकार की रचना पाई जाती है वो क्या है वो है क्रोमोटो फोर्स किन पौधों में जायलम बाहिकाओं का अभाव होता है अनाविर्थ बीजी या एवं टेरीडो फाइट्स काफी इंपोटेंट है जायलम होता है पौधे में जल ले जाता है तो उसका अभाव होता है अनाविर्थ बीजी एवं टेरीडो फाइट्स में पांच जगत वर्गी करण किसने प्रस्तूत किया था हिकेटर ने हिकेटर जब्पिंग जेन की खोज किसके दुवारा किया गया था मैक क्लिंग टॉक के दुवारा मैक क्लिंग tock कौन सा चार DNA और RNA दोनों में पाया जाता है एडिनीन, ग्वानीन और सैटोसीन ऐसे कौन से उड़ने वाले जीव है जो पक्छी वर्ग में नहीं आते चमगादर चमगादर को उड़ने की कीट एवं छमता होते हुए भी पक्छी वर्ग के अंतरगत नहीं सामिल किया जाता बलकि इसे अस्थन पाई वर्ग में समलित किया जाता है किसको चमगादर को वह समू जिसके जन्तु प्राय रात्री चर होते हैं जो रात को घुमता है वह है मच्छर, चमगादर और उलू अब यहां पे कुछ नाम दिया गया है और उसका बैज्यानिक नाम दिया गया है तो मानव का होमो सेपियंस, तेन्दुआ पैंथेरा पारदस, पैंथेरा पारदस, भाग का पैंथेरा टिग्रिस काफी इंपोर्टेंट है सेर का पेंथेरा लियो, सेर तेंदूआ बाग, सब में पेंथेरा गुरूपी है, और यदर पार्ड़स था तेंदूआ में, बाग में टिग्रिस और सेर में लियो, मडर्खा काफी पुछा जाता है, पाइसस एस्टाइवम, बिल्ली का फेलिस कैटस, मेड़क रनार्टिक डीन, धहान का उराईजा एस्टाइवा, सर्शो ब्रेशिका कमपेश्ट्रस, चना का सीशीर एडी एटीनम, चना का सीशर एडी एटीनम, गेहुं का होता है ट्रीटिकम एस्टीवम, गाई, गाई का होता है बौस इंडिकस, आम का मेगनी फेरा इंडिका, मेगनी वहरा इंडी का, comment box में आपको कुछ और बताना है, जैसे कि मेधक का, मेधक और मोर का, यह दोने भी काफी important है, जो मैं उता देता हूँ, मोर का तो थे पाबो क्रिस्टेस, पाबो क्रिस्टेस, और मेधक का, राना ठीक रीना, यह सब भी काफी important है, परकास अंसिलेशन की परकासिक एबं औप्रकासिक अविकरिया chloroplast में कहां संपन होता है तो घ्रेणा और कोछा संग के कुछ जंतू में नीले और रुड़कर का रक्त किसके कारण होता है तो होमो या सनीन के कारण रक्त में जो भी कलर होगा वो हीमो से ही एस्टार होगा है तो नीला और हडा किसे कारण होता है हीमो या सनीन के कारण अगर यह एक लाइन दिया गया है कि मानव हिर्दय का बाया नीलल प्रकोस्ट पुरुंता ऑक्सिजन कृत और महाधमनी जो होता है महाधमनी में और संपूर्ण सरीर को भेजता है मतलब जो हमारे सरीर का अगर यह मालो हिर्दय है तो इसमें जो बाया नीला है इसे रवाला यहां पे दो होता है यहां तो यह नीला जो होता है इससे ऑक्सिक्रित रखत जिसमें ऑक्सिजन होता है वो महाधमनी पूरे सरीर में पहुंचाता है इसका मतलब आगे आपका है कवक और उच्चतर पादपों की जड़ों के मध्य कौन सा क्रियात्मक सहचड़ी पाया जाता है कवक मूल कवक मूल इस्ट और मस्रूम किस परकार के होते हैं फुफुंद डैप के फंगस होता है कपास में पाया जाने वाला पर्मुग घटक है सेलूलोज किस से निर्मित होता है कवक और सहवाल से जीवन चक्र की दिरिष्टी से पौधे का सबसे महतपूर्ण अंग पुस्प होता है बहुत पर पुछा गया प्रसन है आबिर्थ बीजी पादप का उदाहरन है, जो सिनकोना नामक पादप की छाल से प्राप्त होता है, तथा या मलेडिया के उपचार के लिए प्रयोग किया जाता है, सिनकोना के छाल से बनता है, कुनेन, सेब में पाया जाने वाला लाल रंग जो होता है, वो होता है, एंथो सै कि किउनीन टमाटर में लाल रंग किस के कारण होता है तोलाइकोपीन कि उपस्तिती के कारण सहतूत के फल का बाग्यानिक नाम जो है वो his क्रोशिस सर्पों का वजह जिश गृंधिंड होता है किसके समांग होता है कसेरुकी प्राणियों की लाडगरंती के समान निंपे निंपे थिस खास याना नामक पौधे मुखिता भारत की किस राज में पाये जाते हैं मेगाले मेगाले चटानों पर उगने वाले पादप क्या कहलाते हैं सैलोद भिद घट पढणी कीट भक्षी पादप के अंतरगत आता है जिसकी पतियों में पूर्ण क्या होता है फलक घट होता है घडे के समान होता है लवी स्टैप का होता है और वो बंध हो जाता है कौन सा प्रानी अपने आथ में जलका संग्रा करता है सबसे बड़ा ओक का सेरुकी जीब कौन सा है कोलोसल स्कुएट अगे लीची के फलों को किस साखा के अंतरगत रखा जाता है एक बीजी बेरी हल्दी पौधे के तने से प्राप्त होता है तथा उसका खाने वाला हिस्सा प्रकंद कहलाता है लाल मिर्चे किसकी उपस्थिती के कारण ठीखा होता है कैप से सीन के कारण सबसे बड़ा अस्थनपाई जीव है ब्लू वेल रेसम का कीरा अपने जीवन काल में किस अवस्था में वानिजिक तन्तु उत्पन करता है प्यूपा अवस्था में प्यूपा आवस्था, गर्म रुधिर वाले या सम तापी, जन्तु के सरीर का तापमान कितना होता है, सदेव एक समान होता है, एक समान, समुद्री घोड़ा किस परकार के जीब का उधारने मचली घोड़ा, मचली घोड़ा, सी होर्स, वह कौन सा अस्थन पाई है, जो अंड गुन से अलग करता है, मानव, सरीर में पाई जाने वाली सबसे छोटी कोशी का जो है, वह सुक्रानू है, सील, किस वर का प्रानी है, अस्थन पाई, कौर्क किस पेर में पाई जाते है, क्वेकर्ज में, क्वेकर्ज, डॉल्फिन किस वर के अंतरगत आता है, अस्थन पाई अस्थन पाई अफीम और मॉर्फीन पोस्ते के पौधे के अधपके फल से प्राप्त होता है गन्य के रोपर में किसका भाग का प्रयोग होता है तना का तना लासुन के गंद का कारण है सलफर योगी क्यों बस देती सलफर सुस्क जलबायू के अनुकुलित पेर पौधे को कहते हैं मरुद भिद जैरोफाइट यहां पर लिखा है जल और अस्थल दोनों में रहने वाले जीब को उभाइचर कहा जाता है और इसका एजामपल यहां पर मेठा कच्छुआ साब यह सब होता है कर अगे अधिपादप अन्य पाधे पर क्युं निर्भण होते हैं यांत्रिक सहारे के लिए यांत्रिक सहारे के लिए तिक और माइट किस जीब्स से सम्बंदित है मक्डी से जबनु की चमक किस इंजाइम के कारण होता है सन हैंपने से किसे प्राप्ट किया जाता है फ्लोयम से लेकड हीमोगलोबीन किस में पाया जाता है लेग्यूम मुल गरंथिों में डार्विन की पुस्तक on the origin of species का प्रकासित हुई थी बड़्च 1869 जैब विकास के पक्ष में किस रोत से परत्यक्ष परमान पड़ाप्त होता है जीवास्मों से जीवों की विकास के संधर में कौन सा अनुक्रम सही है सेलामेंडर अजगर और कंगारू किन कसे रुको जीब के काल पुर्णता अनुपस्थित होते हैं सरीश्रिप का कौक्रोच और सिल्वर फिस में किस परकार का पड़ी संचरन तंत्र पाये जाता है खुला पड़ी संचरन तंत्र ओपें सर्गुलेटरी सिस्टम अस्थनपाई भुर्ण के उत्सरजनिये पादप किसके दुआड़ा उत्सरजित होते हैं अप्ड़ा पैसेंट्पी चमगादर कौन सा पराणी है किसा पराणी है नियत तापी है वार्म ब्लाड़ेट बिज्यान की पुलियेंटोलोजी नमक शाख्खा के अंतरगत जिवासमों का अधियन करते हैं सबसे ऐसे तेज गतिच से दौड़ सकता है हिस्टोलीटिका नामक पढ़जी भी मानव के अंग में पाया जाता है, यह आँख में पाया जाता है, एंट अमीबा हिस्टोलीटिका, लिगनीन नामक पदार्थ जो होता है वो जैलम उत्तक पर जमा होता है, डिएने संसलेशन तथा हिस्टोन प्रोटीन कोशिका चक्र में किस परवस्था में बनते हैं, एस परवस्था में, वह जीब जिसका महत्व डूबने से हुई मिर्थियू का पता लगाने में किया जाता है, डाइटम, पपिते का पीला किस रंग के कारण होता है, केडिका जैनित के उपस्थेती के कारण, पोधे के किसके भाग से हल्दी प्राप्त होता है, तना say, तना, किस सेवाल से आयोडिन का निर्मान होता है, लेमी नेरिया नामक सेवाल से है वे जिवानू जो वायू मंडली ये नेट्रोजन को नेट्रोजन के योगिक में परिवर्तित कर देता है वो है नेट्रोजन इस्थरीकरन जिवानू अधिक नमक वाले अचार में जिवानू जिवित नहीं रह पाते क्योंकि ये जीव द्रब कुंचित होकर मर जाते हैं कबक कोजिका में संजित होने वाला खाद पदार्थ है गलाइकोजन तलावों और कुवों में किस जन्तु को छोड़ने से मच्छर का नियंतरन में मदद करता है तो वह गैंबूसिया फिस गैंबूसिया देने से मच्छर को भू मार देता है विस्फेनॉल ए क्या है ये खाद सामवेस्टन सामेगरी विकास के लिए पर्योग में लाया जाने वाला रसाइन है मिर्दा के परयोग के विना केवल खनी युक्त साहता से अगर पौधे होगाएंगे उसको हम हैड्रोपोनिक्स कहते है प्रति जैवी को मुख्धा प्राप्त होता है जिवानू से इस कोसिका में कौन सा विहार होता है जैमेस जैमेस जब एक ही जीन दो या दो से अधिक भिन भिन लक्षनों के साथ नियंत्रित करता है तो उसे हम कहते हैं बहु परभावित का नियम क्यों नीन किसकी चाल से प्राप्त होता है सिनकोना के चाल से क्यों नीन मेंडल ने अपने वंसानू गती नियम जो रूल्स ऑफिस का रिरेटी है को परतिबादित करने के लिए किस पौधे का प्रयोग किया था मठर के पौधे का गार्डेन भी ग्रेगर जोन मेंडल 1822-1884 इसबी में आधुनिक अनुवांसिकी का जनक कहा जाता था किसको ग्रेगर मेंडल को सुखा सहिसुनता से समंदित हार्मोन है एवासिसिक एसीड अधिकांस एंजाइम के विकार जो होता है किस में अधिक सक्रिये होता है आगे आपका कोशिका दिया गए उसको मगले वीडियो में कबर करेंगे सेशन अगर अच्छा लगना आओ तो लाइक और सिर जरूर कर दीजिएगा मिलते हैं एक्स वीडियो में तक तक के लिए जहिए जहिए दोस्तों आप देख रहे आधियन के अंदर और इस वीडियो के माधियम से अभी हम में है इस कुमार वर्नवाल का जो बुक है NCRT सार उसका हम बायलोजी पढ़ रहे हैं आज हमारा तीसरा जो एक्सेसाइज है सिल यानि कोशिका उसके बाड़े में पढ़ेंगे काफी इंपोर्टेंट है इसको ध्यान से देखिएगा द्यागे जैब कोशिका के किस कोशिकांक को उर्जागर कहा जाता है यानि पावार होस कहा जाता है मैटो कॉंड्रिया हमारे तंत्र में अधिक्तम ATP अनुओं को उत्पर्ण करने वाले पदों का नाम जो है उसे हम कहते हैं क्रेव्स चक्र क्रेव्स चक्र काफी इंपोर्टेंट है क्रेव्स चक्र प्लाजमा जिल्ली किन पदार्थों की बनी होती है प्रोटीन और लिपिड से प्रोटीन तथा लिपिड से बना होता है प्लाजमा जिल्ली मानव शरीड के किस अंग में लसीका कोशीका पाई जाती है लसीका कोशीका होता है पलिहा में किस जीब में लिंग गुन सुत्र नहीं पाया जाता छिपकिली बहुत इंपोर्ण रही है किस जीब में लिंग गुन सुत्र नहीं पाया जाता छिपकिली जन्तु कोशिका में अनुपस्थित होता है कोशिका भित्ती, सेलवाल नहीं होता, तो ये किसमें होता है? प्लांट सेल में पिट पिंड यानि कॉर्पस लिटियम कहां पाया जाता? अंडासाय में प्रक्रमित कोशिका मिर्थ्यू के कोशिकिये और आन्विक नियंत्रन को क्या कहा जाता है? एपॉप्टोसिस केंदरक के अतिरिक्त कोशिका के किस कोशिकांग में डी एने उपस्थित होता है हरित लबक और मैटोकोंड्रिया में किसे कोशिका की पाचन थैली कहते हैं? लाइसोसोम को कोशिका का पाचन थैली कहते हैं मनुष्य के किस उत्तक यानि टिसू में जन्म के पस्चाद कोशिका विभाजन नहीं होता? तंत्रिका उत्तक कौन सा भाग पादप और जन्तु कोशिका में पाया जाता है कोशिका जिली, कोशिका दर्ब और क्यंद्रक हाइपर प्लासिया का क्या आर्थ होता है कोशिका के अकार में बिर्दी होना हाइपर प्लासिया का मतलब होता है कोशिका के अकार में जो बिर्धी होगा अगर आपका इसका टॉपिक वाज पटना है तो सर्च कीजिएगा टायरलेस कुमार जल्दे उस पे वेडियो आ जाएगा सेल के वारे में तो वहाँ पे आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर होगा जीन सब्द सर पर्थम किसने परति पादित किया था जॉनसन ने जॉनसन रिवर्स परति लेख की खोज किसके दुआरा की गई थी टेमीन एवं वाल्टी मोर जब एक युग्म जीन दूसरे इकाय के परभाव को छुपाता है तो इस प्रकिडिया को हम प्रभाविता कहता है कोशिका का जिवित अंस जीव द्रब कहलाता है यह किसी से मिलकर बनता है कोशिका द्रब केंदरक द्रब कोशिका द्रब और केंदरक द्रब से कौनसा कोशिकांग प्रोटीन संसलेशन में सहायक होता है राइबोसोम, मानव सरीड में गुनसुतरों की संख्या होती है 46, यानि 23 जोरी, 23 जोरा, कौनसा तत्व, पौधे की कोशिका भिती की सनरचना का घटक है, केलसियम, केलसियम, सबसे छोटी जिवित कोशिका होता है, मैकोप्लाज्मा, किसे जीवन का भौतिक अधार कहा जाता ह है जीवद्रब को, प्रोटोप्लाज्म, कौनसी कोशिकांग, केबल बनस्पति कोशिका में होता है, हरितलवक, हरितलवक और सेलवाल जो होता है, वो भी उसी में होता है, दुईनाम पधती के जन्मदाता है, लीनियस, केलोलस, लीनियस, दो कोशिकाओं के मध्य, तो क Imma कोशिकाओं में एकत्रित होने से रंध जिसो में स्टोमाटा कहता है, खुल जाता है, तो पोटासियम, याद रखिएगा, प्लांट का जो वो पत्ती होता है, स्टोमाटा, उसमें कौनशा ये होता है, तो पोटासियम पर आपको ठिक करना होता है, ट्रेफिक पुलिस प्लाज्मा जिल्ली किसकी बनी होती है लैपो प्रोटीन लैपो प्रोटीन प्लाज्मा जिल्ली की सनरचना का यूनिट मेंब्रेन मॉडल किसने दिया था रॉबर्ट सन ने 169 में रॉबर्ट सन कोशिका भित्ती होता है प्रागम में कोशिका भित्ती प्रागम में होता है यहां पर सबसे छोटा कोशिका दिया गया है बिसुप का यह है मैको प्लाज्मा गेली सेप्टिकम मैको प्लाज्मा गेली सेप्टिकम सबसे बड़ा कोशिका सुत्रमुण के का चेसुरसस与 है सबसे बड़ी पादप कोशिक आ टेक्सी फोलीया तरुको टेक्सी फोलिया यह पे नीचे एक लाइन दिया गया है कि मनुष्य के शुक्रानू तथा महिलाओं के अंडानू के निशेचन की किरिया अंडवाहनी में संपन होती है इसके बाद जो हमार एक्सेसाइज है वो है पोसन उसको मगले वीडियो में कवर करेंगे परतिक वीडियो में एक लेसन रहेगा तो पढ़ने में असानी होता है तो अगर सेसन अच्छा लग रहा हो तो लाइक और सेट जरूर कर दीजिएगा ताकि अधिक सधिक लोगों तक पहुँच पाए मिलता है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिंद जहीं दोस्तों आप देख रहे हैं अधियन के अंदर और अभी हमें हिस्कुमार वर्णवाल से बैलोजी पढ़ रहे हैं NCRT सार संग्रा जो बुक है आज जो हमारे सेज़े वो है पोसन, nutrition तो इससे जो भी महतपुर्द परस्त बनते हैं उसको complete करेंगे पहला यहाँ पर है मानब सरीर में किस पोसन तत्तो की कमी के कारण सारेडिक बिर्धी धीमी हो जाती है प्रोटीन बिटैमिन A का मुखि स्रोथ क्या है दूद बिटैमिन A का मुखि स्रोथ दूद प्रोटीन एवं वसा दोनों की प्रचूरता किस खाद पदार्थ में होती है मुंग फली में मुंग फली सरीर में तवचा के नीचे बिधमान वसा सरीर की उस्मा के हरास के बिरुद अब रोधक कारी करती है सरीर में तवचा के अंदर जो वसा होता है वो उस्मा के हरास के बिरुद अब रोधक का काम करता है तेंपरेचर को मेंटेन रखने में हल्प करता है सरीर में उत्तकों का निर्मान किस पोसक तत्व से होता है प्रोटीन से होता है कौन सा एंजाइम प्रोटीन के पाचन में सहायक होता है ट्रिपसीन समान्य क्रियासील महिला के लिए प्रोटीन की उप्युक्त दैनिक मात्रा कितनी होनी चाहिए लगभग 45 ग्राम अस्थन पान करवाने वाली मा को परती दिन आहार में लगभग 70 ग्राम प्रोटीन की अवसकता होती है लार यानि स्लिवा किसके पाचन में सहियो करता है स्टार्च असली यानि तीसी किसकी प्रचूरता का स्रोत है ओमेगा थ्री वस्ये एसीड का अमल का मानव सरीर में पाचन की अधिकान स्क्रिया किस आत में होता है तो छोटी आत में मान्स की तुलना में मचली का सुपाच्ची और लायबदायक क्यों माना जाता है क्योंकि ये बहु औसंत्रिप्त वसा अमल इसमें पाया जाता है बहु और संत्रिप्त वसा अमले दूध और बैक्टीरिया का दूध किस बैक्टीरिया के करण खड़ाब हो जाता है लेक्टो वेसिलस इसी से दूध से दही भी बनता है फोस्फोरस शरीड में अमलियता इवम चाडियता के मध्य शंतुलन बनाए रखता है पालक के पत्तों में किस पोशक तत्तों की मात्रा सबस्यादिक होता है लोहा का आइरन कौन सा एंजाइम दुग्ध प्रोटीन को पचाने में सहायक होता है रेनीन मानव सरीर में बिटैमिन A भंडारित होता है यक्रित में अधिकांस प्राणियों के जिवित पदार्थ का लगभग 80% जो है वो प्रोटीन होता है प्रोटीन पापीता में कौन सा बिटैमिन सबस्यादिक होता है बिटैमिन C हलाकि पापीता में सभी बिटैमिन पाया जाता है दूध में प्रोटीन और कार्वो हैट्रेट की अतिरिक्त कैलसियम और पोटासियम ततु समलित होता है प्रोटीन की अधिक्तम मात्रा किस में पाई जाती है सोयबीन में सोयबीन अलफा केरेटीन नामक प्रोटीन सरीर के किस अंग में पाया जाता है तोचा में तोचा, गेहूं में रोटी बनाने के गुनों को परभावित करने वाला पदार्थ है गलूटेन गाय का दूद केरोटीन की उपस्थिती के कारण हलके पीले डंका होता है किसके उपस्थिती के कारण? केरोटीन की उपस्थिती के कारण दूद का स्वेत रंग किसकी उपस्थिती के कारण होता है केसी नामक प्रोटीन की उपस्थिती के कारण किस में बिटैमिन C की मात्रा सरवाधिक होती है संतरा बिटैमिन D का परमुक्ष रोत है सूर्ज का किरन किस बिटैमिन के निर्मान हमारे सरीर में होता है बिटैमिन D और बिटैमिन B3 का निर्मान हमारे सरीर में होता है बिटैमिन में कौन सा किसी स्वपन को परियाप्त अवधी तक याद रखने में सहायक होता है बिटैमिन B6 किसी किसी को स्वपन बहुत लंबे समय तक याद रहता है उसमें बिटैमिन B6 हल्प करता सबजियों में मुखिता बिटैमिन्स होता है एक गिलास पानी पीने से कितनी केलोडी मिलेगी कुछ भी नहीं जी रो वासमती चावल के दाने पकाने पर लंबे क्यों हो जाते हैं क्योंकि M.L.A.S. की उपस्थित ही होती है M.L.A.S. दूद में कौन सा सेकराइड उपस्थित होता है L.A.S. किस बिटैमिन की कमी से एसकरवी रोग होता है बिटैमिन C की कमी से बिटैमिन C का रसाइनिक नाम क्या होता है एसकरवी के सी हेपटैटिस मानव सरीर के किस अंको परहावित करता है यकृत को यकृत बिटैमिन क की बिशिष्ट भूमी का किसके संस्लेशन में होता है प्रो थ्रम्बीन पौधे हुआ जनतियों में कार्वो हैड्रेट का संचैन किस रूप में होता है पौधों में स्टार्ज के रूप में तथा जन्तूओं में ग्लैकोजेन के रूप में बिटैमीन होता है यह आवस्यक कार्वनिक योगिक जिसका संसलेशन सरीर में नहीं होता यह है बिटैमीन अब यहाँ पे एक लाइन लिखा गया है कि सरीर में अवस्यक होने वाले पोशक पदार्थों से भंडारन के लिए आवस्यक में वसा का संसलेशन किया जाता है अब फंक ने बिटैमीन का खोज किसने किया था फंक ने किया था कैसी मीर फंक बिटैमीन A से संपन किस खाद पदार्थ में होता है तो कार्ड यक्रित तेल, संकर कैद, गाजर, पालक इसे में क्या होता है बिटैमीन A होता है बिटैमीन B12 का रसाइनिक नाम है साइको कोबालमीन, इसमें कोबाल्ट होता है एक मातर बिटैमीन है, साइनो कोबालमीन इसका रसाइनिक नाम है खटे फल में होता है बिटैमीन C, सैटरिक एसीड, घौको भरने में भी बिटैमीन C help करता है अब कोलोसिस, सौरी, किलोसिस, नामा किस बिटैमीन की कमी से होता है, बिटैमीन B2 की कमी से होता है, किलोसिस थाइमीन यह होता है बिटैमिन B1 का रसाइनिक नाम थाइमीन जल में कौनसा बिटैमिन गुलंसील होता है बिटैमिन B और C और जो भी रेस्ट बिटैमिन है वो फैट में गुलंसील होता है पिलागड़ा और इसकरवी करम सा किस बिटैमिन की कमी से होता है बिटैमिन B3 और बिटैमिन C की कमी से बिटैमिन D का रसानिक नाम होता है केलसी फेरॉल केलसी फेरॉल बिटैमिन D की कमी से कौन सा रोग होता है रिकेट्स रिकेट्स रक्त का ठक्का बनाने में बिटैमिन के किया हो सकता होती है किस बिटैमिन की कमी से सरीर की परतिरक्षा पर नाली तथा जनन चमता कम हो जाती है एसकर्विक एसीड परतिरक्षा में तो एसकर्विक एसीड होता है जनन के लिए बिटैमिन के होता है यहाँ पर अलग-अलग होना चाहिए संकर्मन रोधी बिटैमिन किसे कहते हैं सोरी कि मैंने लिखा विटामिन ई लिखना था हमको विटामिन ई संकर्मन रोधी विटामिन किसे कहते हैं विटामिन ए को कहते हैं किस विटामिन में कोवाल्ट होता है तो विटामिन B12 विटामिन B12 अनाज की छिलके में होता है विटामिन B1 यानि धामीन भोजन में रेसो का महत्वर अब आगे दिया गया है भोजन में रेसो की अधिक्ता पाचन किडिया में सहायक होता है रेसा समतलब वह जो सलाद खाते है न फेवरियस वो रेसे युक्त भोजन में गुलुकोज की मात्रा कम होती है जिससे आतों में ट्यूमर बनने की संभावन क्या होता है कम हो जाते है इसलिए सलाद खाना चाहिए अब यहां दिर्ग मात्री खनीज है जिसका अधिक मात्रा में चाहिए हमारे सरीर को वह है कैल्सियम दात और अस्तियों की रचना रूधीर असकंदर यनि ब्रड क्लोटिंग तंत्रिकाओं और पेश्यों में कार्ज क घटक होता है फिर है पोटासियम अमलेचार संतुलन जल संतुलन तंत्रिकाओं की काडिकी क्लोडीन जठर रस का अमलेचार संतुलन सोडियम अमलेचार संतुलन में जल संतुलन तंत्रिकाओं की काडिकी में मैगनेशियम गलाइकोलाइसिस और एटीपी पर आस्रित अनेक उपापचाई किरियाओं के एंजैमों में साहयक होता है, स्वासाहयक, अब यहां पे खनीज दिया गया है, जिसमें लोह होता है केला और घजुर में, पोटासियम पालक में, आयोडीन, आयोडीन युक्त नमक में, कैलसियम, दूध और अंडे में, कौन सा तत्व, किड्नी में पत्थरी बनाने से रोकता है, मेगनेसियम, कौन सा फल, स्करवी रोक के उपचार के लिए उपयोगी है, आवला, एक संतुलित अहार में, बिभिन पोसक तत्व, किस अनुपात में होने चाहिए, किस पोसक तत्व में परति ग्राम सर्वादिक उठ्वाजग होता है बसा, कौन सा बिटेमीन सरीर को रोगों से पर्तिरक्षा परदान करता है, यहां पे एक लियन यहीं लिखाए, कि बिटेमीन डी, अगर कम होगा, उसे क्या होगा सरीर में केलसियम की कमी हो जाएगी अब यहाँ पर एक डाटा की तरह दिया गया है याद करना आसान होगा इसमें पहले उपर लिखा है बिटैमीन उपापचाई प्रकिडिया में महतपुर्ण भूमिका नहीं भाता है यह विभिन रोगों से सरीर की रक्षा करता है अब वसा में गुलंसील बिटैमीन की बात करें तो B और C को छोड़ कर जो भी बिटैमीन है न वो वसा में गुलंसील है B और C क्या होता है पानी में गुलंसील है उपर पड़े हुए थे अब जब बिटाइमिन A का रसानी का नाम होता है रेटिनल इसका जो स्रोत है वो है केरोटीन युक्तफल यक्रित और अमलिय संसलेशा की कोसिकाई इसमें पाया जाता है मिल लिए बिटाइमिन A परभाव होता है इसका द्रिष्टी रोग का विटाइमिन D यह मिलेगा आपकेल्सी फेरोल इसका रसानी क नाम है मख़न यक्रित मचली का तेल गुर्दा अंडे इस्ट सुर्ज का परकास द्वारा संसलेशा जेता है इसका परभाव होता है केल्सियम और फोस्फोरस का उपा हड़ी यों और दातों में बिर्दी होता है वाईसा नहीं कि दात 32-34 हो जाएंगा इसका सुखारोग हो सकता है इसको हम रेकेट कहते हैं वह हो सकता है इंगलिश मैं इसको औस्टियो मेलासिस कहा जाता है विटामिन E का रसानीक नाम है टोकोफेडल यह तेल गेहु अंडा की जर्दी स्वाइबीन में होता है इसका प्रभाब को शिक्र कला की सुरक्षा जनन्चमता में बिर्धी पेस्चियों की क्रिया से लेगा यह जोगा है उपर एक जिए बिटामिन यक्रित में प्रेथ्रम्बीन का संसलेशन होता है, चोट पे रख्त का ठका नहीं जमेगा और अतरीक रख्त सराव होगा, विटामिन के का कर कमी रहेगा, अब जल में घुलंसिल विटामिन, विटामिन B और विटामिन C है, तो विटामिन B1, B2 ऐसे करके दिया गया है, याद B9 का folic acid B12 का psycho covalmine काफी important है vitamin C का escarvic acid अब सोगा पढ़ लेते हैं vitamin B1 ये अनाज phalia, suaveene, अंडा, mons और सह enzymes का घटक है इसमें परभाव जोगा carbohydrate और बसा का उपपचाई किरिया में सह enzyme का घटक होता है कमी से वेरी वेरी होगा vitamin B2 ये मिलेगा आपको पनीर, अंडा, येस्ट, हरी, पत्ती, दूद, यक्रित, मांस में ये FAD और FNA का घटक है उपपचाई में महत्पूर्ण पुमिका निभाता है इसकी कमी से आपका किलोसिस रोग होता है vitamin B5 ये आपको अंडा, यक्रित, मांस, दूद, टमाटर इसमें मिलेगा इसमें केटाबॉलिज्म की महत्पूर्ण पुमिका होता है और सह enzyme A का घटक है इसकी कमी से चर्मडोग, बिर्धी कम, बाल सफेद, जनन चमता कम होगा vitamin B5 से vitamin B6 दूद, येस्ट, अनाज, मांस, यक्रित से मिलेगा इसमें amino acid का उपपचय में हल्प करता है रत्चीनता, चर्मडोग, पेसी एठन, इसकी कमी से हो सकता है मांस, गेहू, मुफली, चॉकलेट में मिलेगा आपको vitamin B7 इसमें वसी और amino acid सहीद कई अनिपदार्थों का संसिलेशन होता है कमी से चर्मडोग, बालों का जहरना हो सकता है आगे आपका B9 येनि फैलिक, अमल, समू, हारी पतियां, यक्रित, स्वैविन, इस्ट, फलिया से मिलता है बिर्धी, रुधिरानू के निर्मान, DNA का संसिलेशन में हेल्प करता है इसे रक्त चीनता बिर्धी में कमी होता है vitamin B12 काफी important है मांस, मचली, यक्रित, अंडा, दूद, आत और वेक्टिरिया में पाया जाता है आत के वेक्टिरिया में बिर्धी, रुधिरानू का निर्मान, Nucleic Acid का संसिलेशन होता है इसमें रक्त चीनता, तंतरिका, तंतरिका में बिकार होता है vitamin C इसमें आवला, निम्बू, ठमाटर जो भी खटा है उसमें होता है इसमें अंतरकोस्की सिमेंट, कॉलेजन तंतू और हडियों के मेट्रिक्स में ये हल्प करता है वह एसकरवी रोग मसूरों में सूजन रखता आना इसमें वो मतलब इसकी कमी से ये सब जीज़ होता है vitamin C का रसानी के नाम, philocuinon है जिसका अर्थ होता है रखता असकंदन करना यकडित में प्रोथ्रंबीन का अंदिर्मान होता है इससे आगे जो मरेक्सिसाइज है वो है पादप की ओकाडिता, मतलब प्लांट मॉर्फोलोजी उसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे सेसन अगर अच्छा लग रहा हो जरूर लाइक और सेर कीजी मैं इस वार एक वीडियो में एक रेसन कंप्लेट कर रहा हूँ जिसे आपको पढ़ने में असानी होता है चले मिलता है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जाहिंद जाहिंद दोस्तों आप देख रहे हैं अधियन के अंदर पहला दिया गया है पादपों में किस सनरचना के द्वारा जल उपर चटता है तो जल से जैलम याद रखना है जल से जैलम एक होता है फायलम वो फुड को उपर ले जाता है जल से जैलम एक बीज जिसके अभहाब में अंकूरित हो सकता है वो है प्रियाप्त परकास अगर परकास नहीं भी मिलेगा तब भी बीज जो है वो अंकूरित हो पाएगा परकास संसिलेशन की दर किस परकास में अधिक होती है स्वेथ परकास में काफी इंपोटेंट है अलाकि इसका आंसर गलत है प्रसन काफी important है प्रकास संसिलेशन की किरिया जो होता है दर सबसे अधिक होता है लाल रंग में लाल और सबसे कम होता है बैगनी में रंधी वासप उतसरजन रुक जाता हैgenes कोंशिका किरिया में जिवानों दवारा नेटरेट को वायुमंडली नेटरोजन में पडिवर्तन करने की किरिया क्या कहलाती है और इसमें कौन सा जिवानों help करता है मैं राइजोबियम किस क्रिया के दौरान सौर उर्जा रसायनी कुर्जा में परिवर्तित होता है प्रकास संसिलेशन में प्रकास संसिलेशन के दौरान सौर उर्जा जो होता है रसायनी कुर्जा में कनवर्ट होता है ब्रिधी रोधक यानि Growth Inhabitators के रूप में कारी करता है FCC Acid और Ethylene ये ब्रिधी रोधक के रूप में काम करता है पुस्पित पौधे के बीज किसके बने होते हैं? भुर्न खाद संग्रा और आवरन के द्वारा भुर्न खाद संग्रा और आवरन से बना होता है पुस्पित पौधे परकासंसिलेशन पादप के किस कोशिका का होता है? वो होता है क्लोरोप्लास्ट का काफी बोड़े ने परकासंसिलेशन जो होता है वो किस पार्ट में या किस कोशिका में होता है तो फोटो सिंथेसिस क्लोरोप्लास्ट में यदि हम कैच्वे अथवा जोग पर नमक छी रखते है तो वो मर क्यों जाता है? क्योंकि उसका परासरन जो होता है प्रगात होता है परासरन प्रगात डी प्लाजमो लेसिस कौनसी फसल मिट्टी को अतरिक्त नेट्रोजन परदान करती है मटर जो भी दलहन का है वो अधिक नेट्रोजन परदान करता है कौनसा तत्व पौधे के विकास में सहायक नहीं है तो सोडियम सहायक नहीं है जबकि नेट्रोजन, पोटासियम और आपका ऑक्सीजन हो गया, कारवन डियोकसाइड ये सब सहायक होता है वर्मी कंपोस्ट क्या है? वर्मी कंपोस्ट कारवनिक जैब उर्बडग है किस पौधे को औसरधिक भारती चिकित सक यानि हरवल इंडियन डॉक्टर कहा जाता है आवला को आवला में होता है सबसे अधिक बिटैमिन सी, एसकरविक एसीड अफीम पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है फूल से सबसे अधिक अफगानिस्तान इसका उत्पादन करता है सबसे पहले बनने वाला प्राथमिक जैलम तत्व को क्या कहते है प्रोटो जैलम कौफी पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है कौभी प्राप्त होता है वीज से सिट से हैं रेशम के कीट। समानी तरक्ती स्वेस्पेर पर पाले जाते हैं सहतूत, मलवेडी, काफी इंपोर्टेंट हैं भूमेए और्वर्वर्वर्था को घटाने वाला जिवानु कौन्सा है थायो वेस्पिलस डिनेट्रिफिकेशन खाताने वाला जिवानो बढ़ाने वाला तो पड़े है रैजो बीएम सब है घाताने वाला कौन है थायो वेसिलस है डिनेटरी एफिकेंस है जिवानु में परकास संसिलेशन की किडिया में हैड्रोजन दाता समानिता कौन है हैड्रोजन सलफाइट किस समू के पौधे के जीवन चक्र में दो स्वतंत्र पीढियों का एकांतरन होता है टेरीडोफाइट्स वायू परदूसन का सूचक होता है लाइकेंस अंडासय विहीन पुस्पोध भिद क्या कहलाते है जिमनो एस्पर्म ये दोरोग परदस्न जो है इस वार एंटीपी से बहुत अधिक परदस्न पूछा गया वायू परदूसन का सूचक है लाइकेंस और अंडासय विहीन जो पुस्पोध होता है उसे कहा जाता है जिमनो एस्पर्म बरगत की साखाओं से निकलने वाली जरो को हम कहते हैं अस्थम्ब मूल यानि प्रोपूरूट पर जीवी पौधे अपने पोसद से किस अंग द्वारा भोजन का अबसोसन करते हैं चूसकांग यानि हस्टोरियम किस परकार के पौधे की जरो में दुवित्यक बिर्दिया नि सेकेंडरी ग्रोथ पाई जाती है दूई-बीज पत्री पौधे जिसमें डाइख लगा हो काट में नागफ़नी में जो पतिया होती है काटा अब बता हो नागफ़नी में पूल होता है आपका अंसरोना चाहिए क्योंकि मेरे घर पे एक नागफनी का है मैं उसे पहली बार फुल देखा तो फुल होता है उसमें गेहु, धान, एवम जौव में कैसी जड़ें पाई जाती है तंतू मैजर यानि फैवरियस रूट एक होता है न मूल रूट मतलब और एक होता है फैवरियस रूट इसमें होता है फैवरियस रूट रेशेदार जर तंत्र किस पाधे में पाया जाता है एक बीज पत्रिये पाधे में इसमें होता है रेशेदार तंत्र ये भी हो गया ये फैवरियस रूट का उधारन हुआ कौन सा पुस्प का सहायक अंग कौन सा है और इसका कौन सा पार्ट हम लोग यूज करते हैं खाने में तो लासुन और प्याज का असकलकंद यानि बल्ब, हल्दी और अब्रक का प्रकंद रैजोम, अर्बी और जिमिकंद का घंकंद कोड्म, आलू का कंद अस्थमकंद यानि इटबर इसको तरह कहते हैं हार्मोंच विकार से भीन है क्योंकि हार्मोंच उपापचाई क्रियाओं में पुर्णता पर्युप्त होते हैं जिवारनू में प्रकासा अंसलेशन उच्छ पादपों से भीन होता है क्योंकि इसमें ओटू का निसकासन नहीं होता प्याज किसकी पड़ी वर्धी तुरूप है तो प्याज का हम तना खाते हैं अब लास्ट में आप एक संटेंस हर पेज में लिखा हुआ है तो परकास संसलेशन की प्रकेडिया केवल द्रिस से परकास है परकास संसलेशन जो है रात में नहीं होगा विजिवल लेट में ही होगा द्रिसी प्रकास में ही होगा आगे जो हमरे एक्सेसाइज है वो एक अंकाल तंत्र इसको हम अगले वीडियो में पढ़ें काफी इंपोर्टेंट है क्योंकि नमड़ बोन बहुत अदिक पूछा जाता है आजकल तो उसको इसमें कंप्लेट मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जाहिंद दोस्तों आप देख रहे हैं अध्यान के अंद्र और मेह स्मार्ट बढ़नवाल का सार संग्रह जो है वह हम पढ़ने वैलो जी उसका एक्सरसाइज वे करके दिया गया है तंत्र जैसे की तंत्रिका तंत्र पाचन तंत नर्वस सिस्टम जो है वह ऐसे करके पूरा तंत्र दिया गया है तो अभी हम पढ़ेंगे कंकाल तंत्र काफी इंपोटेंट है वीडियो को ध्यान चे देखिएगा पहला यहां दिया गया है मानव भूर्ण का हिर्दय अस्पंदन यानि हर्ट पलूशन कव प्राडब होता है यह होता है विकास के चौहथे 25 सब्ता में मतलब 28 से 35 विड़े के अस्पास मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थिया होता है 29 यहां भी गलत लिखा यह क्योंकि कपाल जो होता है उसमें होता है आपका 8 और जो चेहरा होता है 14 इस दोनों को एड़ कर 22 ही होता है ठीक यह गलत है, मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां है, 22 होता है, प्रति वर्ति किडियाओं, देखो यह बहुत इंपोर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती है, 22, 22, प्रति वर्ति किडियाओं का नियंत्रन, केंद पर नई होता क्योंकि नाखुन मिर्त को सिकाओं के दर्व दुआरा बने होते हैं इसलिए जो बाल करते हैं हमारे तब भी दर्द नहीं होता है उसमें भी सिम यह होता है, हमारे सरीर का सबसे द्रिट भाग कौन सा है इनेमल, मतलब द्रिट से मतलब यह सबसे मजबूत पार्ट, हार्ट, कौन सा है, दंत वल्व या इनेमल, सलिक रिया में और्थोप्लास्टी का क्या कारी है, तो जोर का परतिस्थापन करना, जोर जोर दिज होती है वो जांग का होता है नाम है उसका फीमर फीमर का सेरुक रज्जु यानि इस्पाइनल कोर्ड में कितनी जोडी तंत्रिकाएं होता है 31ी 31 जोड़ी पता नहीं कुछ जैदा ये गलत अलिक है इसमें न 33 होता है 33 ध्यान से देखिएगा spinal cord में कितनी जोड़ी तंत्रिका होता है 33 होता है 33 उपर हमने क्या पढ़ाता कि जो खोपड़ी होता है उसमें कितनी हडिया होती है 22 होती है मनुस्त के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े पाये जाते हैं ये 12 होता है 12 अगर कुल पूस दे तो 12 जोड़ा है तो 12 प्लस 12 कितना हो जाएगा 24 हो जाएगा मानव सरीर के डिम्ब बहनी नली में सुक्रानू डिम्ब को निसेचित करता है सवेस्क मानव में शरीड में जल का परतीसत होता है 65% अस्थी एवं दंत निर्मान हेतु क्या आवस्यक है केल्सियम और फोस्फोरस यहाँ पर एक चीज़ आद रखिएगा जैसे हमारे सरीड में कितना परतीसत जल है तो 65% मानव सरीर की सबसे मजबूत पेशी कौन सी होती है जबड़े की सुसकन से कौन रक्षा करता है अल्व यानि मानव की जीवन काल में कितने दात दो बार विक्सित होते हैं तो 20 दात जो होता है वो मिल्क तित जिसको कहते हैं दुद्वाला दात वो तुटके फिर से नया आता है 32 दात वाला तो दो बार विक्सित होता है दात प्रस्न ये भी आता है कि दुद्वाले दान्तों की संख्या कितनी होती है तो 20 यात रखिएगा मनुष्य की खोपड़ी में अस्थियों की कुल संख्या भी पढ़ेते 22 होता है यहां पर 29 लिखा है यहां पर 28 लिखा है मानब सरीर की सबसे बड़ी गुहा कौनसी है कोलम या एस्प्लेक कोहन गुहा तोचा पर चोट लगने के बाद पुनारुद भवन किसके द्वारा होता है घनाकार उपकला के द्वारा घनाकार उपकला के द्वारा कंड्रा किसको जोडता है पेशी को अस्थी से कंड्रा मतलब टेंडन ठीक न एक होता है लिगामेंट एक होता है टेंडन रिपीट करता यह लिखाड़ेगा टेंडन और लिगामेंट लिगामेंट जो होता है अस्थी को अस्थी से जो होता है यानि दोनों सेम है इसमें लिगामेंट अस्थी से अस्थी लिगामेंट अस्थी से अस्थी इसका ठिक अभी यात है जो लव होता है न लव यानि एल से लिगामेंट ठ तो अस्थी से स्थी सिम है तो वहां पे लब बालिवात होगा लिगमेंट हो याद रह जाएगगा इंटरन तक टेंडन जो होता है वह पेसी को अस्थिष जोड़ता अलग-अलग में टीका से लि jijए अग्हे हैं सनायू और कंड्राइं कैसे उत्तक है सन्योजी उत्तक इसमें आप एक याद रखो दूसरा आटमेटिक आपको याद हो जाएगा स्नाईू और कंढराय मतलब यह जो आपका लिघामेंट और टेंडन है यह के मैट्रिक्स किस प्रोटीन का बना होता है उस्इन के कारण अस्तियों को कठोर बनाने वाली लवन, मुखिता क्या होते हैं, कैल्सियम और मेगनेसियम के फोसेट कौन लरसिका में किन रुधिरानों में उपस्थिती होती है, लाल उडधानी मचा कि हमारा जो लाल बलट होता है उसमें क्या होता है? लसी का होता है कॉन सा प्रोटीन? तोच्ण, बाल, नाकोन, सिंग और खूर के निर्मान में उप्यूगी होता है किरोटी wraण ऐस्थी में कॉन सा प्रोटीन होता है? औसीन अस्थियों में मुखिता कौन से औकारवनिक पदार्थ पाए जाते हैं केल्सियम और मेगनेसियम फोस्पेट मज़ा गुहा यानि मैरो केविटी का निर्मान किस परकार की कोशिकाओं में होता है औस्टियो क्लास्ट औस्टियो क्लास्ट अस्थियों का निर्मान किन उत्तकों से होता है सन्योजी उत्तक से टेनेक्टिव टिसू से सिस्वों की कुल अस्थियां कितनी होती है तीन सो मानव सरीर के किस अंग में सबसे अधिक अस्थियां होती है हाथ में होता है किस परकार के संधियों द्वारा हमारी खोपड़ी की अस्थियां परस्पर जुरी होती है अचल संधी अचल फिक्स होता है वह मनुष्य के कंकाल में कबजा संधी याणि हींडे संधी का एक उत्क्रिस्ट उदाहरन किस संधी संधी पर मिलता है यहाँ पर यूलले यालन कहले हां सा अस्थि मिलता है कबजासंधि वहां जहां से यहां से अचल करते हो इलियम और प्यूबिस अब आगे आपका स्वसंद तंद्र दिया गया है प्रत्यक तंद्र का इसे अलग अलग पढ़ेंगे जिसे आपको कभी बाद में पढ़ना होगा ता पसानी से पढ़ाओगे टॉपिक वाइज और फिर एक मास्ट्र वीडियो तो आएगा जिसे पूरा इसमें दिया गया है स्वसंद में बाहर निकली वायू में सी ओ टू का लगबग कितना मातरा होता है चार परतीसत जैसे हम लोग सांस लेते हैं तो ऑक्सिजन लेते हैं छोड़ते समय कारवन डायोकसेड छोड़ते हैं परंतु उसमें कारवन डायोकसेड का मातरा जो होता वो only 4% ही रहता है। हम लोग oxygen भी छोड़ते हैं। अजिकतर केट किस परकार स्वसन क्रिया करते हैं। स्वसन नली प्रनाली के द्वारा, स्वसन नली प्रनाली के द्वारा। सीत निंद्रा के दौरान मेढक किस अंग से स्वसन करता है। केबल तवचा से। याद रखिएगा, जो भी cold-blooded animal है, जिसको आप ठंडे में नहीं देखते होंगे, जैसे कि छिपकिली हुआ, कुछ मचलिया है, मेढक है, वो सब उस टैम में मिट्री के अंदर में रह जाता है। उस टैम वो तोचा से सांस लेते रहता है। तो मेढक भी उसी का यहाँ पर एक्जामपल है। वो होता है 4%, ऑक्सीजन जो होता है 17% होता है, हम लोगों सांस ठोरते हैं उसमें। स्वसन में रुधीर का कौन सा घटक, ऑक्सीजन का अनवेशन करता है, लाल रक्त कनी का या लाल रक्त कोशी का, रेड बलड सेल का जाता है उसको, भोजन निकलने समय स्वसन मार्ग की नंगो दौरा बंद हो जाता है एपिगलोटिस फेफिडे में गैसों का आदान परदान किसके दौरा होता है रुधीर के दौरा रुधीर ब्लड क्रेब्स चक्र की क्रिया किस कोशिकांग में संपन होता है मैटो कॉंड्रिया में मैटो आक्सी स्वसन जो एरविक डिस्प्रेशन होता है इसमें कौन सा भाग यानि कौन सा भाग में ये संपन होता है तो कोशिका द्रब और मैटो कॉंड्रिया में कोशिका द्रब और मैटो कॉंड्रिया ग्लाइकोलेसिस किरिया को आक्सी और अनाक्सी स्वसन का समानी चरण माना जाता है यह जो आक्सी और अनाक्सी होता है यह किसमी होता है ग्लाइकोलेसिस किरिया में स्वसन द्वारा उत्पन उर्जा का संचाई ATP अनूमे होता है ATP, पहारों पर रहने वाले में RVC की संख्यां अधिक होती है, क्योंकि पहार पर वाईउ क्या होता है, कम संख्णित होता है, साथी पहार पर क्या होता है, वाईउ, मंदलीय दाब भी क्या होता है, कम होता है, कार्वो हैड्रेट तथा वसा मेटाबॉलिज्म के परमुख अंतिमूत पादक है कारवन डैयोकसाइड और पैडविक एसीड का अब यह स्वसन में कौन सा प्रकिडिया होता है ग्लाइकोलैसिस मानब में स्वासदर परती मिनट होता है 12 से लेकर 15 बार कहीं कहीं आपको 16 बार मिलेगा और जो हल्ट भीट होता है वो होता है 72 बार ग्लाइकोलैसिस के अंत में ग्लुकोज पैडविक एसीड में परिवर्थित हो जाता है ग्लाइकोलैसिस के अंत में ग्लुकोज जो होता है वो पैडविक एसीड में कनवर्ट हो जाता है ग्लाइकोलैसिस के इंजाइम कहां पाये जाते हैं कोशिका द्रब में कोशिका द्र फेफिडे की कूपिकाओं में गैसिय बिनिमाए किस परकार होता है सक्डिय ट्रांस्पोर्ट के द्वारा मानव सरीर में स्वसन केंदर कहां होता मैडूला अवलिगोटा तथा पॉंस में फेफिडे के ऊपर का आवरन बना होता है फ्लूरल कला का सरवाधि कार्वन डियॉक्साइड का परिवाहन किस दिर्वान होता है क्रैवां चेकर में ग्लुकोज के एक अनू में कितने ATP के अनू का निर्वान होता है 24 ATP बहुत इंपोटेंट है 24 एटीपी ग्लाइकोलेसिस चरण में कितने एटीपी अनुका सुध लाव होता है दो किनवन अर्थात एनॉक्सी स्वासान का खोज सरपर्थम किया था लुई पास्चर ने लुई पास्चर इस्ट में खोजा था फेफ़रों तक असुध रत किसके द मतलब जिसको नस कहते हैं वो क्या होता है सुध बुलट ले जाता है पौधे दुआरा सुध किया गया रक्त वाय अलिंद्या ने लेफ्ट औरियम और्ट्रियम में किसके दुआरा पहुंचाया जाता है तो यह प्लम्नेडी जो वेन होता है वो यहां पर यह क्या होता है इ स ticket मेंने काम है असुध बलत को ले जाना लेकिन जो पलम्हे अडेड़ी वेन Ha вос 22 को लेजाते हैं वैसा ही जो आपका यह जोबनीट thousand है इसका काम होता है कि कि सुध लइजाना लेकिन जो प्लम्हेरी अडिक होता है वह क्या होता है सुध रख्त को ले जाता है थोड़ा ही छोटा ही बड़ा होता है छोटा सही होता है लेफ्ट औरिकल को और रेट औरिकल से जोड़ता है वो स्वसन गुनांग के मापन किस यंदर से किया जाता है गेनांग स्वसन से गेनांग स्वसन ऑक्सीजन की कमी के कारण सरीर के उत्तकों में ऑक्सीजन की कमी होना ह आइपोक्सिया या अनिक्सिया कहलाटा है स्वासन किडिया में वायू कि खटक कि मात्रा में कोई परिवर्था नहीं होता नेट रोखन और नीचे में जो लाइन लिखा है कि व्यक्ति जो समान निक्षgraphी होता है उसका हिर्दय का दर्कन एक मिनट में बहत्तर वार होता है तो यहीं आपका था स्वसंद तंत्र इसका पाचन तंत्र और भी कुछ-कुछ तंत्र है उसको मगले वीडियो में कवर करेंगे सेस्टन अच्छा लगड़ा हो तो लाइक और से जरूर कीजिए मिलते नेक्स सिस्टम पढ़ेंगे इसे पहले जो भी एक्सराइजे मैंने कंप्लेट कर लिया है तो आप वीडियो जरूर देख लीजिए नहीं मिल रहा तो टैरलेस कुमार याने फिर अधियान केंदर टेलेग्राम का लिंक है डिस्क्रिप्सन बॉक्स में ग्रूप जोएन कर लीजिए वहां से आपको मिल जाएगा पहला यहां पे दिया गया है लार किसके पाचन में सहायक होता है लार यह होता है स्टार्च में स्टार्च वसा का पाचन करने वाला लाइपेज नामक इंजाएम किस अंग द्वारा स्रावित होता है यक्रित के द्वारा लाइपेज द्वारा वसा के जलिये अपगटन के पस्चात क्या पड़ाप्त होता है वसिये अमल और ग्लिसरॉल वसिये अमल और ग्लिसरॉल जलिये अपगटन के पस्चात कौन सा पाचन हार्मोन छोटी आँच से सरवित होता है छोटी आँच से सरवित होता है सिक्रेटीन हार्मोन कहां से सरवित होता है चोटी आथ से पित का संचयन कहा होता है पितासय में गोल ब्लैडर में पित का निर्मान यकृत में होता है यह वसा को वसीय अमलों में तोरकर पाचन में सहायता करता है मतलब पित का काम क्या है कि वसा को वसीय अमलों में तोरकर पाचन में सहायता करता है जो की बनता क किस अंग में प्रोटीन्स का पाचन पुर्ण होता है आद में प्रोटीन्स का पाचन पुर्ण होता है अमासाय की भित्ती से कौन सा हार्मुन स्रवित होता है गैस्ट्रीन गैस्ट्रीन लार का टैलीन इंजायम किस माध्यम से क्रियानवित होता है ये क्रियासील होता है हलके अमलिय माधियम से अमासय की दिवार का पेशिय संकुचन क्या कहलाता है कर्मांग कुचन पाचन तंतर के किस रस में कोलेस्टरॉल पाया जाता है पीत में कार्बो हैट्रेट किस रूप में सरीड में संग्रहित होता है ग्लैकोजन के रूप में अमासय में भोजन के जिमानू को कौन नस्ट करता है HCL मानब सरीड के किस संरचना को क्रिमी रूप पड़ी से सिका पाया जाता है तो यह बड़ी आत में बड़ी आत मानब सरीड का वह अंग जो ग्लैकोजन के रूप में कार्वो हैट्रेट का भंडार करता है वो है यक्रित एक अस्थन धारी में सबसे बड़ी गड़न्थी कौनसी है यक्रित है यक्रित मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़न्थी कौनसी है अगनास है मानब शरीर की दूसरी सबसे बड़ी गरंथी कौन सी आगनास है सबसे बड़ा अगर पूछे है अपसे तो वो लीभर होता है लार का pH मान कितना होता है 6.8 बलड का कितना होता 7.4 पीलिया से कौन सा अंग परावित होता है यकृत लीभर पाचन किडिया के समय अहार नाल में स्टार्ज का अंती मुत्पाद क्या है गलुकोज कार्ड मचली के यकृत तेल में कौन सा बिटैमिन होता है बिटैमिन A होता है यहां पर यकृत तेल मचली के मानव सरीर के किस एक अंग को या किस एक अंग से हार्मोन के साथ साथ पाचक इंजैम कावी स्रबन होता है यह है अगनास है पिनक्रियाज में ऐसा होता है जठर गरंथी किस अंग में पाया जाता है अमास है में यक्रित द्वारा किस प्रोटीन का संसलेशन वा संग्रह किया जाता है यक्रित द्वारा यह होता है फैबरोजिनोन और प्रोथेमबोईन का यक्रित में उपस्थित कौन सा पदार्थ मानव सरीर में रक्त जमने से रोकता है यह हिपेरीन हिपेरीन लंबे समय तक उपवास रखने का सरवाधिक प्रभाव सरीर के किस अंग पर पड़ता है बिरिक पर किड्नी पर मानव सरीर में पाचन का अधिकान सभाग किस अंग में संपन होता है छोटी आथ में काफी इंपोटेंट है यह मानव सरीर में चोटी आत कहाँ होता है? मतलब क्यूं होता है? अब सोसन के लिए मानव सरीर या मानव सिसू के जन्म लेने के चो महिने पसचात दात निकलना प्राडम्ब होता है और वो जो निकलते हो मिल्क दात होता है टेंप्रोरी तित उसकी संख्या कितनी होती है 20 किस अंग के द्वारा रक्त से यूरिया अलग होता है तो वह होता है किड्नी ब्रिक से इंसुलीन में कौन सी धातु उपस्थित होती है जस्ता इंसुलीन में जस्ता उपस्थित होता यहाँ पर एक संटेंस हर पेज में लिखा है मानब सिसु में सरपर्थाम मध्यवर्थी इंसाइजर दात निकलता है जो सेंटरल इंसीजर होता है वो सबसे पहले निकलता है अब आगे जो हमारा लेशन है वो है उत्सरजन तंत्र हम चाहते हैं हर वीडियो में अलग एक सेज़ बने तो इसलिए इसको में अगले वीडियो में कबर करेंगे सेशन अगर अच्छा लग आओ ज़रूर लाइक और सेर कीजिए ताकि अधिक से अधिक लोगों तक पहुँच पाए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिंद जाहिं दोस्तों आप देख रहे हैं आधियन के अंदर और अभी हम पढ़ रहे हैं उत्सर्जन तंत्र बुक है NCRT सारसंगरा महिस कुमार वडनवाल का बैलोजी चल रहा है काफी इंपोटेंट है एक्स्ट्रेटरी सिस्टम छोटा एक्सिसाइज है जल्दी कंप्लिट हो जाएगा ध्यान से देखिएगा त्याय मानव सरीड में युडिया का निर्मान किस अंग में होता है यक्रित लिवर में होता है बेड़ी बेड़ी इंपोटेंट युडिया का निर्मान कहां पे होता है यक्रित में कौन सा है अमोनिया अमोनिया मुत्र की मातरा का नियनत्रक होता डी एच एंटी डिएटिक हार्मोन एवं एलदोस्क्रोडीन एलडोस्टिरोन खाजाता है एक बयस्क स्वस्त मनुष्ष द्वाड़ा एक दिन में उत्सर्जित मुत्र कितना होता है अमीबा, त्वचा और इत्तिका उसका होता है, केचुवा का उत्सर्जिकाएं, जिंगा मचली हरित गरंतियां होता है, फिता कर्मी का प्लेमकोशी का, अर्थोपोडा का, मिल पिगी नली का, और सिलेंट्रेटा का त्वचा एबं मुख, बिरिक में जो पत्री बनता है, किड्नी एस्टोन, यूरी के सीड में कैल्सियम ऑक्जिलेट और कैल्सियम फोस्पेट के कारण बनता है, कैल्सियम ऑक्जिलेट और कैल्सियम फोस्पेट, कैल्सियम ऑक्जिलेट आपके और सिन बहुत अदी कराता है, चाहे वो बिरिक का पत् इसे हम क्या कहते हैं यूरीमिया मनुष्य में किस परकार का उत्सर्जन पाया जाता है यूरियो टेलिक उत्सर्जन यूरियो टेलिक उत्सर्जन यूरो क्रोम का निर्मान कैसे होता है लाल रुधिर करनिकाओं के हिमोगलोविन से लाल रुधिर करनिकाओं के हिमोगलोविन स यूरो क्रोम का निर्मान होता है ब्रिक से परती मिनट और सतरक्त परवाह कितना होता है एक से एक दसंबलब दो लिटर परती मिनट ब्रिक नलिकाओं के दुरस्त कुंडलित भाग से मुखिता किसका पुन्रावसोसन होता है सोडियम क्लोराइड का सोडियम क्लोराइड ब्रि गलाई जाने वाले जल्ली नुमा आवरन को कहते हैं परितोनियम वह भीमारी जिसमें मुत्र के साथ रखता है वह होता है हीमो टूडिया सरीर में संपुर्ण रक्त किसके माध्यम से सुध होता है किड़नी किड़नी ब्रिक केच्वा मुखे रूप से Ammonia उत्सर्जक तंतू है परंतु पड़ियाप्त जल ना होने के कारण Ukraine का उत्सर्जक हो जाता है तंतू उत्सर्जक तंतू और उत्सर्जक और उत्सर्जक इसमें रूधियर से मुत्र के रूप में अत्यधिक जल वा नेट्रोजनी अवसिस्ट पदार्थ जैसे कि यूरिया आदी का उत्सर्जन होता है फेफडे से अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करता है फेफडा यक्रित ये नेट्रोजनी पदार्थों का निस्करशन करता है जबकि आत जो है कैल्सियम वा धातों के लवन की अवसकता से अधिक मातरा का उत्सरजन करता है आगे जली ये प्राणियों में नेट्रोजन बिनीमे से क्या उत्पादित होका तो वो हो जाएगा अमोनिया गठिया रोग का में कारण क्या है रख्त में परभाहित यूरीक एसीड का सोडियम यूरेट के क्रिस्टलों के रूप में जड़ों में इकत्रित होना जिसे क्या होता है गठिया रोग अमासाई की दिवार पर पेशिय संकुचन कहलाता है परिस्टालेसिस परिस्टालेसिस मुत्र का मात्रा नियंत्रित करता है ADH और एल्डोस्टिरोन जो पहला ही प्रसन था यह नीचे दिया गया है कि डाइडेवसिस के स्थिति में गुलुकोज का उत्सरजन क्या होता है ब नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जहिंद जहिंद दोस्तों आप देख रहे हैं अध्यन के अंदर और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ेंगे तंत्रिका तंत्र यानि नर्वा सिस्टम बाइलोजी हमारा चल रहा है NCRT सार संग्रा से बुक है महेश कुमार वर गति क्रिया यानि रिफ्लेक्सिव एक्सन का नियंतरन कहां होता है तो वह होता है मेडूला अबली गोटा में मेडूला अबली गोटा हिर्दय की धरकन की गति किसके द्वारा बढ़ती है अनुकंपी तंत्रिका द्वारा अनुकंपी तंत्रिका द्वारा प्रेडक कॉसल म वोल्टर स्कील यह किसी होता है ललाट भाग जिसको हम सेरीविडम कहते हैं फ्रॉंटियल लेव को मानव के मस्तिस्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है रेंबे नासिफिलाउन यही होता है मतलब आप्सन में आपको यह नहीं रहेगा सेरीविडम होता है जो अगर मस्तिस कि उसके नहीं सबसे बड़ा पार्ट होता है तंत्रिका तंत्र नर्वा सिस्टम के अध्यान को हम क्या कहते हैं तंत्रिका बिज्ञान नीरोलोजी बेरी बेरी इंपोटेंट नीरो लोजी कम निंद आने के लिए किस चिकित्सा सब्दावली का परयोग किया जाता है और यानि इंटर सिचुएटेड नुकलियस, इंटर सिचुएटेड नुकलियस, आस्तन एक समान्य मानव मस्तिस्क का भार्ज होता है, 1.36 किलोग्राम होता है, 1.36, सरीर में परतीवर्टी क्रियाओं का नियंतरन और समनवाई कौन करता है, मेरूरजू, स्पैनल कोड सेरेब्ल प्लासी का मस्तिस्क समन्धी बिकार जो समाननेत चोटे बच्छों में पाया जाता है, चोटे बच्छों में होता है, सिरेबलल प्लासी तंत्रिका तंत्रिका विकास सरपर्थम किस जीब में माना जाता है हाइड्रा में हाइड्रा मनुष्य में कापालिये तंत्रिकाओं की संख्यां बारह जोरी होता है बारह जोरी मनुष्य में मेरू तंत्रिकाओं की संख्यां कितनी होती है 31 जोरी मानव सरीड में भूक तत्रिप्ती मस्तिस्क के किस भाग द्वारा निहंतरित होती है हाईपोथेलेमस डिसलेक्सιά नामक विमारी मानव सरीड के मस्तिस्क से समन्दित है dyslexia सरीर के अन्य सभी अंगों की तुलना में किस अंग को oxygen की अवशक्ता आधिक होती है मस्तिस्क को मस्तिस्क में 60% क्या होता है सो डि मस्तिस्क में 80% oxygen होता है हमारे पूरे सरीर में 60% oxygen होता है तंत्रिका उत्तक का पर्मुख काड़ी है उत्तेजनाओं को प्राप्त करना, तथा मेरु रज्जू आ मस्तिस के आवग को भेजना, तंत्रीका उत्ता का नर्वा सिस्टम का भोजन गरन करने के पस्चाथ अहार नालकी, तरंग गती और उसकी दिवार की गरन्थियों के स्रवन के उत्तेजन किस तंत्र द्वारा होता है परानु कम्पी तंत्र कौन से तंत्र हमारे सरीण में समन वयन का काड़ी करता है तंत्रिका और अंता स्रवी तंत्र जो मनुस्य या नहीं समझ पाता कि अब उसे भोजन करना रोक देना चाहिए उसे हो जाता है बुली मिया मतलब वो खाता ही उसे पता ही नहीं चलता कि पेट भड़ गया जैविक घड़ी मानव सरीर के की संग में इस्थित होता है हाइपो थेलेमस में हाइपो थेलेमस एपी थेलेमस किन गणन्थियों से निर्मित होता है पिनियल गणन्थी हैवे नियूला से मानव सरीर का कौन सा भाग अलजाइमर रोग से परवावित होता है मस्तिस्क मस्तिस्क मानस्पेसियों के रेसों में आवेग सनरक्षन के लिए किस मानप किस पदार्थ की आवसकता होती है सोडियम मनुष्य का मस्तिस्क कितने भागों में विभाजित होता है तीन भागों में सबस्याय का सेरेब्रम फिर सेरीवेलम और फिर ब्रेनस्टैम सेरेब्रम, सेरेवेलम और ब्रेनस्टेम नियूरॉन का बाहर निकला हुआ लंबा भाग कहलाता है तंत्रिका कक्ष एक्सॉन साथी जो पिटुट्री गलैंड होता है वो भी होता है मस्तिस्क में ही तंत्रिका कोशिकाओं के तंत्रिका अक्षे के चारोड किस पदार्थ का आवरण होता है मेलीन का सुई चुभने पर किस अंग में पीरा का अनुभब नहीं होगा मस्तिस्क अगे आपका मानब में जन्म के पस्चात किस अंग में कोशिका भी भाजन नहीं होता है तंत्री का कोशिका में अब यहां चिकित्सा उपकरन दिया गया और उसका उपयोग दिया गया है CT scan यह सरीर में और समानिता के लिए है सरीर में और समानिता CT scan electro cardio जो भी cardio तो क्या हो जाएगा हिर्दय के विकार का पता लगाने के लिए auto analyzer यह जैव रसानिक तत्वों की जाच के लिए pace maker हिर्दय की गती नियंतरन करने के लिए मानब मस्तिस्क का कौन सा भाग बिर्धी अस्मिर्थी और तर्क का केंदर होता है सबसे इंपोर्टेंट अलागी सारा पार्ट इंपोर्टेंट है पर सबसे इंपोर्टेंट होता है दो तंत्रिका को सीकाओं के मिलन को हम कहते हैं synapse अब नीचे लिखाए यहां पर प्रतिवर्ति किडियाओं की खोज सर पर था हम Marshall Hall ने किया था आगे जो एक्सेसाइज है वो है रक्त पड़ी संचरन तंत्र ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम इसको मगले वीडियो में कबर करेंगे सेसन अच्छा लग रहा हो तो लाइक और सेर जरूर कर दीजेगा मेरे बाई मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जाहिंद जाहिंद दोस्तों आप देख रहे हैं अध्यन के अंद्र और अभी हम पढ़ रहे हैं बाईलोजी NCRT सार संगडा मेहिस कुमार वर्दवाल का बुक है आज जो हमरे exercise है वो है Blood Circulatory System रक्त परिसंचरन तंत्र देखो परतेक वीडियो में एक ही exercise अच्छा रहेगा अब चार ही exercise है तो जल्दी कंप्लीट हो जाएगा ध्यान से देखिएगा मानव सरीर में कौनसी रक्त को सिकाए संकरमन से सरीर की रक्षा करती है संकरमन से रक्षा करता है WBC White Blood Cell, स्वेथ रक्त करनिकाए किस रक्त सम्हूं का व्यक्ति सर्व दाता है Universal Donor जो सब को दे सकता है इसवार अगर आप NTPC कोशन देखिया हो गया तो आपे O- था उस पे आपको ठीक करना था O- क्योंकि O- O- पलस वाले को दे सकता है और O- पलस जो है O- वाले को नहीं दे सकता है तो Universal Donor कौन सा हो गया O- Hemoglobin मानव रक्त में पाया जाने वाला पदार्थ है जिसका मुख्य काड़ी Oxygen का परिवहन करना है Oxygen का परिवहन करना हीमोगलोबिन का परमुख काड़ी हुआ ब्रिध्य व्यक्ति का रक्त दाव बढ़ जाता है Very very important ब्रिध्य व्यक्ति होने पर क्या होता है उसका रक्त दाव क्या होगा बढ़ जाएगा एक समान्य व्यक्ति का रक्त का औसत pH कितना होता है 7.4 होता है यहाँ पे 7.35 से लेकर 7.45 pH तक दिया गया है यह वह रक्त का pH रक्त समू के खुज करता कौन है लेंड एस्टीनर pH के खुज करता कौन है सोरेंसन आरेच कारक का नाम किस जन्तू से समंधित है बंदर से बंदर के नाम पर लिया गया था आरेच फेक्टर A.B. रक्त वर्ग का व्यक्ति किसी भी रक्त वर्ग के व्यक्ति से बलट ले सकता है इसलिए इसे सर्वभॉमिक प्राप्ति करता यानि युनिवर्सल रिसीवर कहा जाता है इसमें भी पलस मैनस का बात करें तो AB पलस अगर होगा तो वो सबसे बलट ले सकता है स्वेत रुधीर करनिकाओं का परमुख कार ये सरीर की परतिरक्षा करना है सरीर की परतिरक्षा रुधीर के जमने में किस खनिज की अवसकता होती है तो केलसियम का केलसियम वैसे अगर विटैमिन केज होता है बलट क्लोटिंग में हेल्प करता है खुन के जमने में लाल रक्त करनिकाएं सरीर के किस अंग में नस्ट हो जाती है मनुष्य का औसत रक्त चाप कितना होता है ब्लड प्रेसर तो 120 बटे 80 होता है और MMHG ये इसका मत्रक होता है 120 बटे 80 याद रखना है रक्त किस परकार का उतक है ये एक तरल सन्योजी उतक है सन्योजी उतक उसमें भी तरल यदि एक पिता का रक्त वर्ग A है और माता का रक्त वर्ग O है तो उसकी संतान को कौन सा हो सकता है O बाले में O तो होगा ही और A भी होगा A अथवा O रुधीर प्लाज्मा में परती रक्षी प्रोटीन्स किसके कारण निर्मित होता है लिंफोसाइट जो हमारा वाइट बलड सेल है इसलिए उसको लिंफोसाइट या लुकेमिया भी कहा जाता है इसलिए जो कैंसर होता है बलड कैंसर तो वो होता है WBC में उसको लुकेमिया भी कहा जाता है याद रखिएगा कि लुकेमिया जो ब्लड कैंसर है वो किस ब्लड से सम्मंदित है तो WBC से रेड ब्लड सेल में कैंसर नहीं होता क्योंकि उसमें केंद्रक नहीं होता है नुकलेस नहीं होता दिल का दउड़ा पड़ने हार्ट अटेक से पहले घंटे को किस नाम से जाना जाता है golden hour मनुस्य के सरीर में रख्त का दाव कितना होता है तो बायूमंदिये दाव से अधिक होता है जो जो उपर जाएंगे तो क्या होता है बायूमंदिये दाव कम होता जाएगा और हमारे सरीर का रख्त का दाव बढ़ता चला जाता है जिससे अगर अद्रिक्ष यात्री अगर खास प्रकार कप्रा ना पहने तो उनका नस क्या होगा फट जाएगा जैसे भी देखे होगे अफगानिस्तान की कुछ लोग जो थे प्लेन के उपरें बैठ गये थे एक तो वो प्लेन के गिरने से मर जाते हैं हंडेट परसेंट चांस हुआ ही था अगर वो उससे नहीं मरते तो जो बाहर रहेगा न उसका वो नस सफ हट जाएगा जो काफी दिक्कत होगा मुह से बलड आ जाएगा इसा ऐसा होगा प्लेन के अंदर क्या होता है बहुत अधिक लोग होते हैं और वहापे कंप्रेसर लगा होता है जो की थोड़ा बायूमंडली ये दाव को भी मेंटेन करता है आगे आपका दिया गया है रुधीर में स्वेत रक्त का निकाओं में अत्यदिक मात्रा में उपस्थिती को किस रोग से जाना जाता है तो लुकेमिया अथवा रक्त कैंसर काफी इंपोटेंट है leukemia वही रक्त cancer है क्योंकि वो sweet blood में होता है इसलिए इसको leukemia कहा जाता है insulin नामक hormone का मुख्य कारिय रक्त में सरकड़ा की मात्रा को नियंतरन करना है sugar level को control करना है अगर किसी को diabetes हो जाता है तो उसको insulin का sweet दिया जाता है insulin क्योंकि वो सरकड़ा के अस्तर को ग्लुकोंज के अस्थर को क्या करता है शुगर लेवल को को मिंडेन करता है यहनत्रित करता है रक्त में ग्लुकोंज का का अस्थर किसमे व्यक्त किया जाता है परतीگराम परती motivatesशलि प्रक्रिया को तेज करने में कौन सा पदार्थ उतरदाई होता है एंजाइम प्रतीजें जिसको एंटीजें कहते हैं एक ऐसा पदार्थ है जो प्रती रक्षी के निर्मान को उद्धिपित करता है तथा इसका मुखी बिसेस्ता है प्रती रोधियों के निर्मान को प्रेडित करना, एंटिवाटिक डेफलाप करता है, हमारे सरीड में, रक्त को हिर्दय तक पहुँचाने वाली ध्मनिया क्या कहलाती है, उसको हम कहते हैं, हिर्दय ध्मनिया, थंमनिय केंगिलिस में याद रखिएगा, और जो दूसरा होता है, जिसको वेन्स कहते हैं, नस जिसको कहते हैं, सिरा जिसको कहते हैं, सिरा, वो होता है वेन्स लाल रक्त कनिकाएं मुखिता कहां बनती है अस्थी मज्जा में अच्छा वाइट वलड कहां बनेगा वो ही बनेगा आपका अस्थी मज्जा में ही अस्थी मज्जा आगे आपका है प्लाजमा में जल का प्रतीसत कितना होता है लगभग 90 प्रतीसत जो ब्लड है जो प्लाजमा है उसमें जल का प्रतीसत कितना है लगभग 90 प्रतीसत स्टार्च के जल अपगटन में कौन सा एंजाइम होता है एमाईलेज रक्त का थक्का बनने में फैबरी नोजीन का फैबरीन में परिवर्तन थ्रॉम्बीन एंजाइम के कारण होता है उपर पढ़े हुए थे ये हिरदय की धरकन नियंत्रित करने के लिए सोडियम की अवसकता परती है हिरदय को नियंत्रित धरकन के लिए किसकी अवसकता होती है सोडियम एंजाइम एक परकार का जैबुत प्रेड़क है बायो क्रिस्टल एक धरकन या हिरदय गती की एक आविरती में लगभग 0.8 सेकेंड लगता है हिरदय गती में रख्त दाव कार्णियंत्रन किस गरंथी के द्वारा होता है अधिब्रिक गरंथी यानि एड्रिनल ग्लैंड जो होता है उसके द्वारा रख्त दाव कंट्रोल होता है अब याब नीचे में लिखा है हिरदय के संकुचन से धमनियों की दिवारों पर परने वाले दाब रुधीर दाब कहलाते हैं अत्यधिक उचय पर जाने पर मानव सरीर में लालरक्त का निकाओं की संख्या पर क्या परभाब परता है तो लालरक्त का निकाओं की संख्या में क्या होगा बिर्धी हो जाएगा बढ़ जाता है स्याफिणस सिरा, ग्रेट स्याफिणस सिरा, जो की पैर में उपस्थित होता है, सबसे लंबी सिरा है, रक्त-कैंसर होता है जब स्वेत रक्त-कन की संख्या 12,000 पर किस कनिकाओं पौधे का प्रयोग किया जाता है सर्प गंदा का, सर्प गंदा, मानव सरीर की सबसे बड़ी धमनी जो होती है, वो महा धमनी होती है, औरोटा कहा जाता है उसको, औरोटा, किस अंगल को मानव सरीर का रक्त बैंक कहा जाता है, पिलिहा, स्प्लीन को, रक्त चाप रक्त दाब मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग होता है एस्फिग्मो मैनोमीटर असुद्रक्त का परवा हिर्दै से महा धमनी में जाता है फिर धमनियाँ, फिर धमनियाएं फिर कोशिकाएं अंग में जाता है कोलेस्ट्रॉल की समान सीमा माणडव में कितना होता है 150-260 mg पर 100 ml रक्त्समूं A-B को सर्व भूमिक गडाही क्यों माना जाता है क्योंकि रक्त्समूं में पर्तिरक्षी नहीं पाया जाते है जो A-B होता है उसमें एंटी बॉड़ी नहीं पाया जाता है और जब किसी को blood लेना होता है तो उसमें वो antibody ही देखा जाता है antibody प्रती रक्षी क्या है तो यह glycoprotein है प्रती रक्षी क्या है तो एक protein है याद रखेगा कौन सा protein है तो glycoprotein sclase cell anemia का रोग किसकी बिक्रती के कारण होता है तो RVC red blood cell के कारण होता है अब यहां पर रक्षी पड़ी संच्रण से संबंधित जो पार्ट है हमारे सरीड में वो दिया है तो एक हिर्दय यह पूरे सरीर में रक्षी को परवाहित करता है तो यह से द्रू निकलता है यह बलट फिर धमनिया धमनी और सिरा में थो याद रखेगा धमनी जो है हिर्दय के हिर्दय के अंगों तक पहुंचाता है यानि हिर्दय से होना चाहिए ठीक ना रक्ष को हिर्दय से अंगों तक पहुंचाता है यानि यह जो होगा वो होता है सुध बलट सुध खून जिसमें ऑक्षीजन की मात्रा होती है ठीक ना प्यूर बलट उसी को कहते है जिसमें oxygen होता है, उसे कहते है pure bullet, वो काम किसका है, धमनी का है, धमनी का, ठीक ना, और सिरा, ये क्या करता है, रक्त को सरीर से हिर्दय तक पहुँचा दिया, फिर जो वापस आता है, वो काम है सिरा का, आप किसी भी ट्रिक से याद रखो, जो धमनी, जो बड़ा digit है, बड़ लेके आता है, और जो सिरा है, वो क्या करता है, देखो, यहाँ पर ये देख लो, सिरा, सौसे है न, ये है सरीर, ठीक ना, सिरा सरीर, सरीर से हिर्दय तक लाए जाएगा, तो वो क्या होगा, असुद्धी होगा, क्योंकि सुद्ध बलट हिर्दय से ही जाता है, यहाँ से य प्रेड़ से लागा तो गलत कोन ओगा ठीक ना कैसी याद रखना को बहुत इंपोटेंट है अगे कोशिकाए धमनी तथा सिरा के रख्त का सम्मिलन होता है कोशिका में और कुछ कुछ होता है कोट अप्लम्नेडी धमनी अप्लमनेडी सिरा होता है वहां पे इसका अलग काम हो नितुत्र याद रखिएगा इसको आगे दिया गया है डिसरपीन डिसरपीन नामक कसोधी का पड़ योग उच रख्ट चाप को कम करने के लिए किया जाते रिस्प्रीन जिसको कहते रिस्प्रीन कौन सी कोशिका पड़ती रक्षी का उत्पादन करता है तो लिंफोसैट लिं अल्बूमीन यह ओस्मोटिक दाव अस्थापित करता है ऑस्मेटिक दाव गलोब्यूलीन संक्रमक रोगों से रक्षा करता है फिर फैवरेनोजन यह सकंदन यानि ब्लेड क्लॉटिंग ठका बनने में मदद करता है कनिका विहीन रक्त का तरल भाग प्लाजमा कहलाता है प् पारेंट्स का रुधीर वर्ग जो है एवी हो तो उस मतलब जैसे मता का पिता का दोनों का अगर ब्लड ग्रूप एवी है तो बच्चे में ए बी और एवी हो सकता है स्वस्त मनुस्य के रक्त में प्लेट्प्लेट्स की संख्या समानिता दो लाग से अधिक होता है एक वयस जो है पाचन में सहायक होता है अब यहां में ब्लड ग्रूप दिया है कि माता पिता होगा तो बच्चे में क्या हो सकता है तो अगर माता पिता में ओ होगा तो संभावित जो है वो ही होगा यह सब नहीं हो सकता ए अगर याद रखोगे जैसे ओ हो सकता है तो और कोई नहीं इसमें O blood group गयव हो जाता है A और B हो सकता है A A वाले में A और O हो सकता है A B अगर होगा तो देखो इसमें अच्छी देखो जिसमें A B है जिसमें A B होगा उसमें कहीं भी आपको O नहीं दिखेगा देखो जिसमें A B है उसमें कहीं भी O नहीं दिखेगा सब्सक्राइब होगा और इसको अ को बसा आपको कर देखें कि इसमें अ लोगिया है कि इसमें इसमें और शुक्त कर पढ़े में जो तो सब में लिख़ेंगा ओ को भी इंकलूट कर देना है समान्य रूप से लाल रक्त कनिकानू का आयू कितना होता है एक सो से लेकर दो सो दिन तक अधिक भुक में आपको एक सो बीस दिन लगभग देखने को मिलेगा तो उसके एकॉडिन्टी कर लेजिएगा रक्त में गुलोकोज की मातरा में बिर्धी को क्या कहते है उसको कहते हैं हाइपर गलेसीमिया अब रक्त समान्दी कुछ समझ चाहें है जैसे कि उच्छ रक्त दाप उसको हाइपर टेंसन कहते है निम्नी रक्त दाप होगा उसको हाइपर है ये हाइपो है हेमोफेलिया में आगहात में रक्त सराव होता है material ले जाता है तो धमनी मैंने कहा था कि सरीर से आपको छो खुर से लन चो ले जाता है वो फोले तो था बुलदंब ध्यातों यह मिलते है और स़ल के जरूड़ किजिते हैं नेक्स वीडियो में सबस्क्रूक गर नक्स talks यहां संग्रा मेहेश कुमार वर्णवाल का बुख है हमारा चलरा इसमें बायलोजी आज जो एक्सेसाइज है अन्ता स्रवी गरंथियां एबम हार्मोन इंडोक्रेंग्लेंट्स एंड हार्मोन्स पहला इसमें दिया गया है दुग्द निसकासन हार्मोन ऑक्सिटोसिन का स्राव कौ वो भी होता है ओक्सिटोसिन ओक्सिटोसिन मानव सरीर में पड़ावटू गरंथि से स्रवित होने वाला पड़ावटू हार्मोन जो होता है वो रक्त में कैल्सियम और फोस्फेट की मात्रा को बीनियमित करता है तो रक्त में कैल्सियम की मात्रा को कौन सा हार्मोन कंट्रो करता है पड़ाबटू हार्मोन और वो किस ग्लेंड से निकलता है पड़ाबटू ग्लेंड से किस हार्मोन में आयोडीन उपस्थित होता है थेरोक्सीन थेरोक्सीन में होता है आयोडीन उपस्थित इंसुलीन हार्मोन किस अंग से स्रावित होता है पेंक्रियाच यानि अगन विनासाय से होता है इंसूलीन हार्मोन का स्रवन. मनुष्य में पित का अंद्रिमान यक्रित में होता है ततह पित का संचाय पितासाय में होता है गोल ब्लैडर में होता है। अनतसरवी हार्मोन कौनजा है तो यह है THS यानि थारायड अस्टिमूलेटिंग हार्मोन लडो और उरो फाइट ऐन्ड फ्लाय के नाम से किस हार्मोन को जाना जाता है एड्रिनलीन गलेंड होता है मानब शरीर का समानित आपमान कितना होता है 98.6 फरनहाइट 98.6 जिसको हम 37 फरनहाइट कहते हैं शरीर में अतिरिक्त गुलुकोज ग्लाइकोजेन में पडिवर्थित होकर यक्रित में सनरक्षित रहता है सरीर में कौनसी गरंथी वहनी हीन होती है वहनी हीन होता अंता स्रवी गरंती जो होता है डक्टलेस होता है यानि वहनी हीन होता है पस्वों के थनों में दूद उतारने के लिए किस हार्मोन की स्विकिया वसकता होती है लगाई जाती है तो ऑक्सिटोसीन हार्मोन होता है अक्सिटोसीन हार्मोन मनुष्य में मधुमेह रोग किस हार्मोन की कमी से होता है इंसुलीन डैविटी जो होता वो इंसुलीन की कमी से होता है अगनासाय को पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाला हार्मोन जो है वो है सिक्रिटीन सिक्रिकीन यदि अगनासय में कोई बिकार उत्पन हो जाए तो इंसुलीन और ग्लुकागॉन का निर्मान नहीं होता है कौन सी गरंथी बिर्धी हार्मोन का डिसाब करती है प्यूस गरंथी मानब सरीड में सबसे छोटी अंतासरवी गरंथी भी प्यूस गरंथी ही है हार्मोन की और नियमित्ता के कारण होने वाला राग जो होता है वो क्रियात्मक रोग होता है अब यहां पर मानब हार्मोन और उसकी भूमिका दिया गया है जिसमे पहला जो है सोमेटो एस्टेटीन स्वेटो एस्ट्टूटीन ये ब्रिधी हार्मोन के स्रावन को रोकना औक्सिटोसीन वा पिटोसीन औक्सिटोसीन होता है तो नोई कि वह अप्रसव के समय गरवासे के फैलाव एब म संकुचन को परिशित करता है साथी अस्थन गरंतियों में दुग्द स्रावन को प्रेसित करता है मेलिटा नीन, मेलिटा नून, मेला टो नीन या सोने जागने के चक्र को नियंत्रित करता है मेलाटोनीन, एड्रीनेलीन, यह हिर्दय असकंदन, रुधीर दवाबवा सोसन को नियंत्रित करता है साथी सरीर को युध या पलायन के लिए तयार करता है एस्ट्रोजन, यह इस्त्री में सहायक प्रजणन अंग के बिर्धी और विकास से समंधित है साथी स्त्रीयों में दुत्यक लेंगिक लक्षनों के विकास में भी यह हिंपोटेंट होता है अस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रोण, यह गरवासय को भुर्ण के अधिरोपन के लिए तयार करता है गरवासय बनाए रखने में भी सहायता करता है प्रोजेस्ट्रोण, आगे आपका टेस्टोएस्ट्रोण, यह पुरुस के लिए है पुरुस के सहायक प्रजनन अंग की बिर्दियों और विकास में इंपोर्टेंट होता है पुरुस दूतिये लेंगिक लक्षनों का विकास भी इसी से होता है टेस्टो एस्टेराउन से और पेश्चियों के विकास में भी सायक होता है फिर आता है रेनीन ये एल्डो एस्टेराउन के स्रावन को प्रेसित करता है साथी प्लाज्मा प्रोटीन एंटियो टेनसी नोजन और एंजी टेनिसन को तोड़ता है जो हिर्दय के अस्पंदन किदर को बढ़ाता है अगर यह लिखा गया है कि एड्रिनेल हार्मोन जो है इसके सरावन से हिर्दय गती बढ़ जाती है और उत्तेजना का अनुभव होता है किस गरंथी को मास्टर गरंथी कहा जाता है यह है प्यूस गरंथी पिटूटरी गरंड को मास्टर गरंथी कहा जाता है बायो प्रोसीन हार्मोन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है डाय यूरेसिस अस्थन धारियों में दुख्ध सराव को कौन से हार्मोन उत्तेजित करता है ओक्सिटोसीन और पोलेक्टीन आगे अपद यागे है पैरोटीर गरंथी कहां पाई जाती है कान के नीचे मानव सरीड में सबसे बड़ी अंता स्रावी गरंथी कौन सी है थैराइड थैमस गरंथी द्वारा उत्पन होने वाला हार्मोन जो है थैमोसीन गर्व निरोधक दवाई के रूप में किस हार्मोन की गोली दी जाती है एस्ट्रोजे प्यूस गरंथी किस अंग में पाई जाती है मस्तिस्क में कौन सी गरंथी अंता इबंवाई स्रावी दोनों के प्रकार है अगनास है अगनास है कौन सा वर्णक मानव की त्वचा को रंग परदान करता है मेलानीन कौन सी गरंथी मानव सरीर के तापमान को नियंत्रित करने में सहयता परदान करता थैराइड यहाँ पर एक तरफ गरंथी दिया गया है और दूसरे तरफ हार्मोन होता है कौन से गरंथी से कौन सा हार्मोन होता है तो अगना साई इससे होता है गलुकोगाउन, प्यूस गरंथी से थाइराइड उदीपन हार्मोन अधी ब्रिक से कार्टी सोल और ब्रिक से बिटैमिन डी मनुसिके नवजात सिसू को अस्थन गरंती से निकलने वाले सराब को पिलाया जाता है, जिसे कुलोस्टरम कहते हैं, कुलोस्टरम सिसू के लिए काफी लाब दायक होता है, या सिसू को रोग परतिरोदक सकती परदान करता है। इंसुलीन किस धातु मौझूद होता है? इंसुलीन में कौन सा धातु मौझूद होता है? जस्ता. मानव सरीर का कौन सा हार्मोन रक्त के फोसफेट वा कैलसियम को नियंत्रित करता है? पड़ावटू. हार्मोन सरीर के उपाप चाय, बिर्धी, जनन, रुधीर, दाव, जित एवमान स्पेशियों में उड़ जा, किस रूप में जमा होता है? तो वो होता है गलाइकोजेन में. गलाइकोजेन. अब यहाँ पे एक लिस्ट दिया गया है, जिसमें की जो मुख्य गरंथी है, इंपोटेंट गरंट वो दिया गया है. पहला इसमें हाल्डे डियन ग स्लेशम गरंथी मेड़क की त्वचा में म्यूकस का स्रावन करता है. ब्रुनर्स गरंथी यह कसेरुक प्राणियों के गरहनिया में सनरक छक प्रती अमलका स्राव करता है. प्रोस्टेट गरंथिया अस्थनियों तथा क्चुओं के नर जरनंगों में सहायक गरंथिया है. आगे है वाइटे लाइन गड़न्तिया, वाइटे लाइन ये प्लेटी हेलमिन्थिस प्रानियों के जरनंगों में पाया जाता है, फीमोडेल गड़न्ति सरिस्प जन्तियों के जांगों में पाया जाता है, वसा गड़न्ति अस्थनियों के तवचा में पाया जाता है, अस्थनियों में दूद का स्रावन करता है, शेरू मिनस गरंथी अस्थनियों के कर्ण गुहा से मुम के समान पदार्थ का स्रावन करता है, शेरू मिनस गरंथी, लेक्राइमल गरंथी, ये नेत्र में उपस्थित होता है, लेक्राइमल डिप गरंथी, संजुक्त नालाकार ग आगे आपका दिया आगे रोग और उप्चार इसको अगले वीडियो में कवर करेंगे काफी इंपोटेंट है यह भी सेशन को यह इंड करते हैं अच्छा लगाओ तो जरूर लाइक और शेयर कीजिए का पस्त नहीं आए और डिस्लाइक भी कर सकते हैं पर कारण जरूर बतान दिजीज एंड ट्रीटमेंट थोरा लंबा एक्सरसाइज है लेकिन काफी इंपोटेंट है वीडियो को पुरा ध्यान से देखिएगा प्रस्न पहला है पानी से भाय यानि पानी से जिसको डर लगता है तो हैड्रोफोविया जिसे कहते हैं वो होता है विसानू के द्वारा म्यली जो कुटा करता है तो उसको भी हैड्रोफोविया हो जाता है वो विसानू के द्वारा होता है मश्तिसक तथा मेरू रज्जू पढ़चधी झिल्ली में सूजन आजाना ये रोग का लक्षन है मेनेंजेटिस का मेनेंजेटिसक सिष्वों में अतिसार का क्या कारण है रोटा वैरस अतिशार मिन्स्वा डेडिया जो हो जाता है वो होता है रोटा वैरस रोटा वैरस वातोत माद हिस्टीडिया रोग समानिता युवा महिलाओं को प्रहावित करता है हिस्टीडिया अंध बिंदू या पीत बिंदू आंक के किस भाग में होता है यह होता है द्रि पपर दरिश्टी पटल यानि कॉर्ण डितिना पढ़ा है और सिलिकॉसर रोग किस अंग से समधा सिल्यों कोसे सरे Vallahi ऑल्कल ठेपल एंटिजन वेक्सिन ट्रिपल एंटिजीन वैक्सिन दिया जाता है myaली बच्चों में वह तक कु above कुकुर्खांसी टेटनस और डिफ्थिरिया के परतिरक्षा के लिए कुकुर्खांसी टेटनस और डिफ्थिरिया ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन मलेडिया रोग किस जीब के कारण होता है प्रोटो जुआ मलेडिया होता है प्रोटो जुआ के कारण फैलाता है वह मादा मुंस रेवीज एवं हरपीज आधि विसानू जनित रोगों के समू है रिपीट करते हैं विसानू से होने वाले रोग है मुंस रेवीज और हरपीज जल में किसकी अधिकता के कारण इटाई इटाई रोग होता है केडमियम कैडमियम अगर जल में अधिक होगा उससे होता है इटाई इटाई रोग फैनिल कीटो नियूरेरिया रोग समंदित है मानसिक जरता से मानसिक जरता पोटासियम अलपता किसे समंदित है निमन रक्त चाप से low blood pressure से potassium अल्पता, potassium की कमी से होता है निम्ने रक्त चाप malaria में या malaria से कौन सा अंग परवावित होता है स्प्लीन जहांपे blood जो होता जाके मर जाता है स्प्लीन कवरगा कहते है तो वही होता है malaria से परवावित अनुवांसिक रोग ling sahal magna sahal gun royal hemophilia royal hemophilia का जाता है उसे को भारत में malaria के 65% रोगियों के लिए pyvex पड़जी भी उतरदाई है pyvex hemophilia एक अनुवांसिकी बिकार है जिसमें रक्त का असकंदन जो है वो नहीं बनता है रक्त का clotting नहीं होता है dango बुखार होने पर मानव सरीर में किसकी कमी होने लगती है platelets की platelets malaria plasmodium नामक पर जीवी की खोज किस बैज्यानिक ने किया था sir Ronald Ross ने sir Ronald Ross tumor की पहचान के लिए किस radio धर्मी समस्थानिक का पड़ियो किया जाता है arsenic 74 arsenic 74 यदि मुत्र के साथ albumin की मात्रा आ रही है तो kidney का परवावित होने का संभावना है अगर albumin आ रहा है तो salktika होता है polio के लिए salktika polio के लिए athlete foot नमक बिमारी संबंदित है फुपुंदी से fungus से अगे है मनुष्य के सरीर में रक्त परवा की गती को मापने के लिए किस radioactive तत्व का परयोग होता है radio sodium का radio sodium polis युक्त चावल के सेवन करने से very very रोग होने की संभावना बढ़ जाती है very very जो कि होता है vitamin B1 की कमी से thiamine की कमी से plasmodium परजीवी का बाहक होता है मच्छ plasmodium परजीवी का हानिकारक वीकिरन से मनुष्य के अंग में से मस्तिस्क सबसे कम और आँख सबसे अधिक परभावित होता है अगे MRI का full form क्या होता है magnetic resonance imaging magnetic resource imaging BMD prediction किसकी पहचान के लिए होता है तो osteoporosis यानि अस्थी रंधता osteoporosis के लिए होता है BMD test Gika virus का बहाग होता है endis mature मदुमेह के उपचार में पर्यूग होने वाला हार्मोन insulin का विस्कार किया गया था FG bending के द्वारा FG bending पाडियावरन परदूसन द्वारा होने वाली बिमारी emphysis से फफुफुंद परभावित होता है पेजल में nitrogen की अधिक मात्रा होने के कारण blue baby syndrome नामक विमारी होता है blue baby syndrome मानव सरीड का कौन सा अंग alzheimer रोग को परभावित करता है alzheimer रोग से परभावित होता है alzheimer रोग होता है polio tk की खोज सरपर्थम किसके द्वारा किया गया था ये 1952 में john salk के द्वारा किया गया पोलियो एक बिशानू जनित रोग है इसका वाइरस सरीर में दुशित भोजन तथा जल के माध्यम से प्रवेश करता है मस्तिस्क के बिमारी को किस से पहचाना जाता है तियो मस्तिस्क लेक से बिधुत मस्तिस्क लेक जिसको हम EEG कहते है electro-ecophelograph समानी जुखाम किस वाइरस के द्वारा होता है रीनो वाइरस से रीनो वाइरस एनोसीमिया नामक रोग किस्चे समंधित है सुंगने की सकती कम हो जाती है सुंगने की सकती एनोसीमिया सलफा दवाई यां किस बिमारी के उपचार के लिए उपयोगी है जिवानु जनित बिमारी के लिए सलफा दवाई उपयोग होता है DPT वेक्सीन का पड़ियोकिन बिमारी के बचाव के लिए होता है तो टिर्पल टी जो पढ़ेते वही है डिफ्थेरिया, काली खांसिय और टेटनस हिर्दाई की धरकन किस तत्व द्वारा नियंत्रित होता है पोटासियम अगर पोटासियम कम होगा तो BP low हो जाएगा अधिक होगा तो BPI हो जाएगा जिवानू जनित रोग यहाँ पे हैजा है हैजा, डिफ्थेरिया, छाए रोग, कोड, टेटनस, टाइफाइड, प्लैग, काली खांसिय, नेमोनिया, अगोनोरिया, सिफलिस और सुजाक हैजा के लिए होता है बिब्रियो कोलेरी जिवानू डिफ्थेरिया के लिए कोरिन बैक्टिरियम, डिफ्थ्रियाई छाए रोग, मैको बैक्टिरियम, ट्यूबर, कोलोसिस, कोड, लिप्रेसी, इसके लिए मैको बैक्टिरियम, लिप्रेसी, टेटनस, कलास्टिडियम, टिटेनी, टाइफाइड, स्लामोनेला, टाइफोसा, फ्लैग, पास्चुरेला, पेस्टिस, काली खांसि, बोडी टेला, पर्टूसिस, नीमोनिया, डिपलो कोकला नीमोनी, गोनोरिया के लिए निसेरिया गोनेरा हुई, सिफलिस, सिफलिस रिपीटेड है, ट्रेपेनेमा, पैलेडियम, सुजाग के लिए गोनो कोकस गोनोर हुई, एमीनो सिसिलिक एसीड, परती सुक्ष्म जीवी और सौधी के रूप में यक्ष्मा और कुस्ट दौनों के चिकित्सा के लिए उप्योगी होता है, संक्रमित चुहे के काटने से होता है, फ्लेक, और बिंदुक्ता नामक रोग आँख को परहवित करता है, निंद्रा रोग न होता है वायरस से एड्स, डाउन सिंड्रोम नामक अनुवान्सी की विकार किसके कारण होता है, गुन सुत्रों की संख्या में परिवर्तन के कारण, याद रखिएगा गुन सुत्र में से पांच मां है, तेरह मां, एक्कीस मां, तैस मां जोडी, तो इस अब याद कर रहेज जाता है, एड्स किसका संचिप्त रूप है, एक्कॉाइड इम्यूनो डिफिसेंसी सिंड्रोम का, एड्स वायरस, एच्टी अलवी थिरी की खोज किसने की थी, रॉबर्ट गेलो, रॉबर्ट गेलो, एड्स के उपचार के लिए सबसे उपित दवा कौन सा है, जीडो वु इसी छेतर से दूर रखना आवस्यक होता है, जापानी एंसेफलैटिस के लिए, एलीसा परिक्षन होता है, एड्स के लिए, थेलेसीमिया में रोगी में सरीर अपने संसिलेशन की छमता नहीं रखता, यह होता है हमोगलोबीन, थेलेसीमिया का जो रोगी होगा, उसमें हमो एड्स छोटी माता और गल्सुआ तीनो संक्रमक विमारिया है, आगे आपका एफलाटिक्स खाद, भिसाक्तन यानि पोईजन जो होता है, द्वारा कौन सा अंग परहवित होता है, तो यक्रित होता है, यक्रित, साथी नीचे दिया गया है कि पैथोलोजी जो होता है, गुर्दा, इंटर्फेराउन का पड़ियोग, कैंसर को नियंत्रित करने के लिए होता है, इंटर्फेराउन, सिलिकोसिस क्या है, ये फेफरे से सम्मांदित रोग है, सिलिकोसिस, मक्का में सफेद कली किस तत्व की कमी से होता है, जिंक, सफेद कित किस फसल के रोग है, सर् खासरा रोग को एंटिबायोटिक्स से द्वारा ठीक नहीं किया सकता है खासरा गोग गामा गलोबलीन इंजेक्शन का प्रियोग होता है हेपाटेटिस के लिए हेपाटेटिस रानी खेद संबंधित है मुर्गियों से मुर्गी गेहूं में होने वाले दो परमुख कबक स्मट काला किट और स्मट धान का टुंगडो बिसानू के द्वारा परसारित होता है हरी पत्ती के फुफुन्दे द्वारा हरी पत्ती के फुफुन्दे द्वारा वर्ड फुलू H5N1 इंफुलूंजा बिसानू के कारण होता है आलू में ब्लैक हर्ट के कारण कौन सा पस्टू में प्रोटो जवास होता है वह दिया गया है तो रोक के नाम पहले पढ़ लेते हैं इसमें क्या सब होता है रोक के लक्षन तो चुदियोसिस में होता है रक्त सरावी आजरसोद खुण। पेचिश से बाव्थीयस इस तिब्रज्वार रक्त अलप्ता रक्त की कमी कि थीलोश्योसिस तिब्रचुआर बाहल लसी का करंथी में सुझान। कि इनप्लाज्म神 उसे लाल रक्त कनिकाओं कविनास की चरह ट्र healthy condition गरह पात और जो बांध्यता होता dein बिटैमिन E की कम्मी से वही है अब यहां विसानु जनित रोग दिया गया है जिसमें छोटी माता खसरा, पोलियो, रेवीज, चेचक, जनानांग हर्पिस, एड्स, हेपेटाटिस, एन्फुलूंजा, गल्सुआ और जनाइटल हर्पिस यह सब होता है विसानु के कारण विसा खसरा, मोड मिली वाइडरस, पोल्यो, पोल्यो वाइडरस, रेवीज, रेवीज वाइडरस एलिख दिया चेचक, इटेचक का वेरियोला वाइडरस, जनानांग हर्पिस वाईरस, एड्स का लोग का हूमे क्वाहर फिसुलूंजा एल्स, हेपातेटाटिस वाइरस, सिस्ट से होता है आप काटिका नव्जाच इसुख और लगता है प्रूंत वाद यकरित सो है परे recommended गरोगों के उत्रदाई कीट होता है वक्टत ते ług थेलेशीमिय एक अनुवांसिक विमारी है यह प्रुढवित करता हैं रूधिर को बलड नेत्र में अब पोलियो मेलेटाइस रोग किसमें फैलता है विसानू से फैलता है रक्त का आरेच क्या है यह प्रतीजन है प्रतीजन अब करोना वायरस और कोवेट 19 के वारे में कुछ दिया गया है तो करोना वायरस ऐसे विसानू का एक बड़ा समू है जो मानव तथा सब्स्कारास तक हो सकता है यहां परर फूर्फोम आप पूजा रखना पड़ेगा पूछा जाता है और शेवियर एकवेट्सेट् अख्वेसान सिंड्रोम होग और मर्सका जो है मीडल इसटरिकेंटिक सिंड्रॉम चैनल इसमसें और इसमें सार्च में एक होता है और सीवियर एकवेट आगे बरतमान समय में विशु भर में फैले संक्रमन को करोना वाइडस डिजीज कोवेट 19 का नाम दिया गया है यह संक्रमन चीन के वुहान सहर में दिसंबर 1919 में 2019 में फैला और कुछ ही दिनों में इसमें विशु ब्यापी महामारी का रूप ले लिया 210 के लक्षन में, समान्य लक्षन में बुखार, सुखि depuis 190, शरीर, सीड़ और सिर्दृ, खरस, स्वाद और सुहने की हमता में कमी, और साथि नेट्रad की वी हो जाएब उपचार के लिए आप्छें को बाचा striking नंतिन सेर होलं साफिक हैं करना है घर से बाहर निकलने पर मुह और नाको ढखने के लिए मास्क फेस कवर गमचादी का प्रयोग कीजिए किसी भी संभावित संकर्मित बस्तु अथ्वा वेक्ति को छूने के बाद साबुन से जरूर हाद हो यह हैंड़ी हैंड़ी का प्रयोग कीजिए इस समंद में सरका यह उपर हम पढ़े हुए थे अभी ठीक ना विसानु से पहले जिवानु फढ़े हुए थे उसमें वाईरस का नाम दिया गया था तो यह नाम को ना इसकी पढ़ लेते हैं यह पढ़ लेते हैं, टीका रोग किस में होता है, मुंगफली में होता है, हाइडरोफोविया रोग होता है इस्ट में, खसरा किस संक्रमन के कारण होता है विसानू से, जन्तु में होने वाले फुट एंड माउथ रोग होता है विसानू के कारण, विरिक्छो की छाल में उग पचे हुए भोजन में मौझूद विसेले पदार्त कौन सा अंग चूसक करता है यकृत कालाजार का संचार किसे होता है सिक्ता मख्यी से सिक्ता मख्य काली खांसी के बचाव के लिए सिसुओं को लगदा है डेपीटी गाटी का अब महतपुर्ण चेत्र और जनक है अनुवान सिक्की का जनक मेंडल है सुक्षम जीविकी का जनक है लविपास्टर परतिरक्षा बिग्यान का एरवर्ड जेनर और जिवानु बिग् से याद रखिएगा इसको मलेडिया होता है पलाज्मोडियम वैवेक्स से मजर्ण से एंट अमीवा सिमलेक्स कालाजार यह होता है लीसा मेनिया यानि बालू मखी काटने से इसे अपाइड यह एंट अमीवा जिंजी वेलिस से और सोनिक विमार्णी तो ट्रिपे लिपेयन अगे क्रिमी जनित रोग जिसमें रोग है फालेरेसिस, एटेनियसिस और एसकोरियसिस, फालेरेसिस में जो कारक है वो सब है कोउचेरिक, बैक्रो, फटाई, बुर्गिया, तिमोरी, टेटीयसिस में है टीनिया, सोलियम, एसकोरियसिस और एसकेरिस, लुब्रिकाइटिस, अब यहां से जो पौधे में रोग होता है न वो दिया गया है तो कवक से जो होता है आलू का बिलंबित अंगमारी रोग यह होता है फाइटो पथोरा इनफेस्टस फिर रेपिट करते हैं फाइटो पथोरा इनफेस्टनस आलू का पुर्व अंगमारी रोग यह होता है अल्टर नेरिया सोलनी मुंगफली का टिका रोग सरकोस्पोरा परसोनेटा आप याद रखना कबक्स होने वाला यह सब रोग है बहुत हार करेगा तब विजानू का नाम जिवानू का नाम होता है गना का लाल विंगलन यह होता है कुले कॉलेटो ट्राइकम फाल्केटम गाहूं का कालाटिका पॉकसी निया ग्रेमेनिस ट्रीटिस गेहूं का अस्थल कंड यह होता है अस्टी नेगो ट्रिस्टिया ट्रीटिसी गेहूं का चूर्न आसिता इरी साथी, ग्रेमिनिस कुरूसी फेरा का सफेद किट यह परश पड़ लीजा है pare aja धिंगा इसे सब होता जिवानों से वाज़रा का मिर्दु रोमेला आसिता कुरूसी फेरा का मिर्दु मेली मिर्दु रो मील आसिता में लुटा अलु का वाल्ट वावर्व बाजरा का ग्रीन एयश रोग राई एर्गॉट रोग और ब्राउन लिफ ऐस्पट चाव औह राईस होता है चावाल में होता यह सब वह जिवान उसे कृ सुर्णि मापकी यह sanctuary आग你好 कि इसमें तंबाकू का मॉज को मेरЭтоस से आलू का मॉज को पादप रोग नेंबू का ड्यवेख कौपर की कमी से आवले का अंतिर्टिक flower बोर्ण की कमी से नेंबू का लिटिल लीफ कौपर की कमी से आम में लेटिल लीफ जस्ता की कमी से मटर में मार्स रोग मैगनिक की कमी से धान का खेरा रोग जस्ता की कमी से फुलकोबी में हिप टेल मॉलीब लेटम की कमी से चुकुंदर में हाल्ट रॉट बोरॉन की कमी से आलू का ब डेंबू का सितिल रोग यहोता है सीजो मोनास सेलेने सीरुम से धान का उंग्वारी डोग जनतो मोनास ओराई जी निंपू का केकर रोग जिनतो मोनास सित्री गेहूं का टूंड रोग क्सक्ता रोग कोड़ीडो, वेक्टरियूं ट्रिटीक open, रोग ऍसक्ता मसे measure अब आगे विवीत दिया गया है तो इसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे सेशन अच्छा लगणात जरूरोड लाइक और सेषियर किजें मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिंद जाहिंद दोस्तों आप देख रहे हैं आध्यन के अंदर और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं काफी इंपोटेंट है वीडियो को दिहान से देखिएगा क्योंकि इसके सारे टर्म जो दिया गया है न वो इंपोटेंट ही है यहाँ पर पहला दियागे अनुबान सिक्ता की इकाई जीन है अनुबान सिक्ता की इकाई जीन एजोला क्या है यह एक जलिये फर्ण है और एक जैविक उर्बड़क भी है स्वैविन में नैट्रोजन इस्थिकरन के लिए वेक्टिरिया का परियोग होता है उसका नाम है राइजोबियम जोपोनिकम मेंडल ने अपने चीर प्रतिष्ठित वनसागत नियमो को परतिपादित करने के लिए किस पौधे का प्रियोग किया था मतर के पौधे का जीवों में अनुवांसिक लक्षन किसके माध्यम से संतानों में जाता है क्रोमोसोम के द्वारा क्रोमोसोम पुरूस सेक्स हार्मोन इसमें से है टेस्टोस्टेडाउन कौनसी गरंथी को एक बिशेस हार्मोन का असराव करने के लिए आयोडीन की जरूरत होती है जिसकी कम्मी से ग्वाइटर रोग होता है तो वो है थाराइड परानियों में आहार, स्वसन और संसलेशन उपाचक के लिए तीन परमुख गुन होते हैं स्वेद वास्पन की किरिया किसे समंधित है उसमा सोसक किरिया से, कौलेस्ट्रॉल क्या है यह जनतू वशा में उपस थेते हैं वसी अलकोछल है कारवन डेटिंग बिधी से जिवास्म का आयू ग्याद करते हैं फोसियल का प्रथम डैना सोडियम कहां अस्थापित किया गया यह हुआ है हैदरावाद में हैदरावाद भोजन अचावी एक हाथी अस्पतल खुला है वो कहां खुला केरल में भोजन वनस्पति घी की अपेक्छा तेल में बनाया स्वास्त के लिए अधिक लाबदाया क्यों माना जाता है क्योंकि तेल में औस संत्रिप्त वसा होता है गतीप रैड़क का का यह ह्यृदय असपदन यानि हर्टबीट या धरकन को समंझित करता है कंट्रोल करता है फेडो मैं किस्च्य thou shoda hi लेमिनेरिया से, सेवाल से ट्रोकोमा विमारी प्रावित करता है आँख को अस्थानिये बनस्पतियों का संगणा कहलाता है हर्वेरियम देश का पहला बायोडीजल सैंतर किस राजे में अस्थापित किया गया था आंध्र परदेश में आंध्र परदेश गुर्दे की पत्री को किर्नो दुआरा तोड़ना कहलाता है लीथो ट्रिप्सी सरीर के आंतरिक भाग के अवलोकन के लिए पड़ियोग में आने वाली पडिकलित ट्रोमोग्राफी के लिए X किरन पड़ियोग में लाया जाता है सांती सोरूप भटनागर पुरुसकार किस थेतर में परदान किया जाता है बिज्ञान के लिए बिज्ञान के लिए सांती सोरूप भटनागर पुरुसकार पर्न हडित में मुख्य कौन सा तत्व होता है मैगनिसियम पेनिसलिन का विसकार क्या था अलेक्जेंडर फ्लेमिंग क्रित्रिम रेसम को किस नाम से जाना जाता है रेयाउन टूफोर्डी का प्रियोग होता है साकनासी के रूप में साकनासी जो साइड से और पौधे होके जाते हैं एक परजीवी पर दूसरे परजीवी के आस्रित होना कहलाता है उप परजीबता है यानि सब प्रेस्टिज्म आँख में सुक्राहता किस रंग के लिए सबसे अधिक होता है पीला और हडा के लिए पीला और हडा यहां पर नीचे में लिखा है कि जो डार्विन है उन्होंने एक बुक लिखा दो ओरीजिन ओफेस्पेसिज डार्विन इंग्लेंड के थे बायो डिजल बनाने के लिए किस वनस्पति का प्रयों किया जाता है रतन जोत या ट्रोटोफा उर्जा के बैकल्पिक स्रोत के संधर्व में जैव इंधन एथेनौल किसे प्राप्त होता है गन यह नाम होता है स्वीट चीटी भारत में हाई सेक्यूरिटी एनिमल डिजीज लेवरेट्री भोपाल में इस्थित है मधिपर्देश भोपाल नेको का फूल फॉर में नेशनल एड्स कंट्रोल और्गनाजेशन नामक संस्था यह एड्स से सम्मंधित है यहां पे लिखाव की मंत्राला के अधिन ऑक्सोनो मीटर का प्रयोग इसके लिए होता है पादपों की बिर्धी दरकुम आपने के लिए ऑक्सोनो मीटर भारत का पर्थम दंत चिकित्सा महा बिद्याले हुआ पादपों की कॉलकाता में भुर्णिय बिर्धी को मापने के लिए अल्ट्रा सोन के तकनी का पड़ियोग होता है हीरोईन निसकापीन किस से पड़ाप्त होता है अफिम पोस्त से वारूदी सुरंग का पता लगाने के लिए कौन सा जन्तू होता है उपयोगी मधुमक्खी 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 कॉलनी का सदस्य उसके सदस्यों की पहचान जो होता है ड जाता है पॉली हॉस मधुमक्यों की भासा की पहचान करने के लिए किसे नवल पुरुसकार से सम्मानित किया गया था कार्ल वॉन फ्रिक्स कोको उपर की तरफ जाता है न वही उच्छे वरगिये पौधे में कौनसा जिवित उत्तक जैपोसक का वहाख है फुलोयम पेस मेकर किस नाम से जाना जाता है वह है से नोड्स सीतल पे में किस पदार्थ में प्रियाप्त मात्रा में होता है कैफीन कैफीन डॉक्टर दौरा मरीज के आंत्रिक भागो का परिक्षन करने वाले एंडोयसकोप में परकास का पूर्द आंत्रिक प्रावरतर के सिध्यान पर कारी करता है हर गविंद खुराना के से लिए उनकों कु नौल्स मिला था यह मिला गोईर्टिक कर्षीं संसलेशन ने की भी मैं कर निकले हर गुद करना नहीं किया था स्वात स्वान डॉग सर्प कौन सा है किंग कोबरा किंग कोबरा बीज के प्रकिर्णन में सेंसर विधी किस पादप में पाई जाती है पोस्ते में उट अपने कुबर का अपयोग किसलिए करता है वसा के संगड़ा के लिए वसा जार्विक यानि कृतम हिर्दय का नाम है जार्विक इसका विसकार क प्रिक्ट की आयू कैसे निर्धारित की जाती है तो उसके तन्य में जो निर्मित बलाय की संख्या होती है इस पर जितना बलाय होगा उतना पुछा जाता है अगर 50 बलाय है तो एज कितना होगा 85 होगा आधा दुगना नहीं करना कारवनिक पदार्थों में से कौन सा एक प्रकरती में सरवाधिक प्रचूरता में पाया जाता है निशेचन के बिना अंडे का विकास क्या कहलाता है और निशेचन जनन धान के पौधे उगाने की डोपांग बिधी किस देश ने विक्सित किया है फिलिपेंस ने नेतरदान में कोड़निया दिया जाता है दक्षिन अफरिका के डॉक्टर क्रिस्चन वनार्ड दुआड़ा हिर्दय का पर्थम पर्थिया स्थापन किया गया था भारत में विक्सित धान की पर्थम जो बोनी किस्म है वो है जया हिर्दय में कितने कक्ष होते है तो यह जो मानव होता है ना मानव के हिर्दय में चा प्रद्योगी की दौड़ा कैंसर के उपचार के लिए इंटर्फेरोन का पडियोग किया जाता है परती जन वह पदार्थ है जो परती रक्षी के निर्मान को उप्रेडित करता है पसू का तापकरम किस यंतर से मापा जाता है वेटनरी थर्मामीटर लोही किस जन्तु का पादप किस जन्तु अत्वा पादप का नसल है भेर केसर पौधे का वर्ति काग्र से प्राप्त होता है वेटी वैगन या अनुवानसिकी रूप से परिवर्थित वैगन है गय में उच्च दुख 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 पादत कौनसी है तो वो है होलस्टाइन गय यहां पर अभी इस खारक का नाम दिया गए काफी इम्पोर्टेंट है कोशिस किजिए याद घोजने का विटामिन का फंक विटामिन A के लिए मैकवल विटामिन B के लिए होलकट मिटामिन इंडिका हॉपकिन्स सलफा ड्रग्स इसके हैं गैड हर्ट डोमेक एस्ट्रेप्टोमाइसीन सेलमन बॉक्समेन अब्रहम हिर्दय परतियोरोपन क्रिशन बनार्ड अभी पढ़े थे होमियोपैथिक हैंनीमेन काफी अज़े देखो यह परस्त आता है हमियोपैथिक किस देश में शुरूआ पहले जर्मनी में बहुत इंपोर्टेंट है जर्मनी मलेडिया परजीबी और चिकित्सा ये रोनाल्ड रॉस ने किया था पेचीस और प्लैग की चिकित्सा कीटा जाटो ने किया लेंग हार्मोन इस्टे जॉक इस्टे नॉच ओपेन हर्ट सर्जरी वाल्ट नली लेहन गर्व निडुदरा गोली पिनकस अगे आपका पर्थम परख नली शिसू ये किया एडवर्ट सन और स्टेप्टो एलेक्ट्रो कार्डियो गडाफी विलियम इन्थो वेन एंटी जन के लिए लेंडेस्टिनर आड एन ए फ्रेडरिक मीसर डियने के लिए जम स्वार्ट सन और किरिक इंसुलीन के लिए फ्रे जोन सालक, बीसी जी के लिए कैमलेट और कैमिली गविरीन, वेक्टीडिया के लिए लिए लिवेन होक और अक्समू के लिए कार्ल लेंडेस्टिनर, यहां पर यह लिखा गया नीचे कि धान की जो खेती होती है, इसमें सेवाल का पढ़योग जैर इरुब्रक के रूप में नेट्रोजन की आपूरती के लिए किया जाता है, तो यह आपका बैलोजी पूरी तरह से कंप्लीट हो गया, फिर मास्टर वीडियो में बना दूँगा, जिसमें पूरा एक लेशन से लेके, लास्ट तक पुराड़ हैगा, तो उसको देख लीजिएगा, काफी आपको help मिल लेगा, तो यहां वीडियो को हिंड करते हैं, और जो भी जलोडत मंद हैं उन्दक सेर कीजिए, ताकि उनको भी फैदा हो सके, मिलते हैं, नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए, जाहिंद!